कोमॉर्बिडिटी है, मीनिंग ऑफ कोमॉर्बिडिटी का मतलब क्या होता है? अन्य कोई ऐसी लंबे समय से चलने वाली बीमारियाँ हैं, एक शॉर्ट टर्म डिजीज है, चलो ठीक है आज बुखार हुआ कल ठीक हुआ, लेकिन कोई जिसकी दवाइयाँ वो प्रॉपरली क्या करते हैं लेना उनको पड़ता है, जैसे हाइपरटेंशन, डायबिटिक है, शुगर जिसको शुगर बोलते हैं, इस तरह की किसी को समस्या है तो वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है। इसलिए क्योंकि जब शरीर के अंदर कोई भी फॉरेन एलिमेंट, अभी समझेंगे कैसे काम करता है फॉरेन एलिमेंट, जब भी शरीर के अंदर कोई फॉरेन एलिमेंट एंटर करता है तो हमारे बहुत सारे पैरामीटर्स को वो अफेक्ट करना शुरू करता है, प्रभावित करता है। और जिसके अंदर प्रॉपर गुड इम्यूनिटी होगी वो क्या करेगा, कम बैक करेगा, फाइट करेगा, लड़ेगा, कम बैक कर जाएगा। लेकिन जिसकी इम्यूनिटी क्या होगी, सप्रेस होगी, डाउन होगी, उसको, अच्छा एक तो बुजुर्गों में एक समस्या होती है, उतना न्यू एज में उतनी दिक्कत नहीं है, बुजुर्गों में समस्या होती है कि उनमें क्या होता है, डीजनरेशन ऑफ सेल्स हो रहा होता है, उनकी सेल्स क्या होती हैं, डीजनरेट कर रही होती है, तो उनके पास उतनी एफिशिएंसी नहीं होती कि नई सेल्स क्या हो सकें, जनरेट हो सकें, तो इसलिए उनमें खतरा इस चीज़ का ज़्यादा रहता है। ठीक है, खैर ये तो बात हो गई आपकी सावधानी की, कि सावधानी रखिएगा, विशेषकर से अपने घर में, अपने आस पड़ोस में इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। आप जहाँ भी जाएँ, मिलें जुलें, बेवजह बिना आवश्यकता के, बिना काम के कहीं बाहर प्रयास करिए कि कम से कम निकलना हो, काम से आ रहे हो, काम से जा रहे हो, ठीक है। खैर तो मैं बात कर रहा था कि साइंस & टेक्नोलॉजी, कि साइंस और आप उस साइंस का उपयोग करके, यस मैम, उपयोग करके क्या बना दें, कुछ नए एप्लीकेशंस डेवलप कर लें with the help of science. And what is science? Science is a, what is science? Invention. Science is not invention. What is science? Very good, very exact definition दी है। The systematic knowledge, ठीक है ना, क्या कहलाता है वो? साइंस कहलाता है। यहाँ पर हम उस नॉलेज को गेन करते हैं और इस नॉलेज को हम अप्लाई कर देते हैं किसके लिए, अपने वेलफेयर के लिए, अपने प्रॉफिट्स के लिए, अपने पर्सनल यूजेस के लिए। इस पार्ट को हम लोग क्या बोल देते हैं कि साइंस & टेक। आपने साइंस का उपयोग किया है, उसके साथ आपने क्या करी है, उस साइंस के हेल्प से कोई नई टेक्नोलॉजी डेवलप करी है। Science is the part of concept, science is the part of concept, कि हम वहाँ पर केवल किसको पढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं। एग्जाम्पल, अगर आप बड़े गौर से देखें कल ही मैंने चर्चा की थी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की थी ना? क्या था? हमें नहीं पता। लेकिन हमको ये पता है कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कोई चीज़ होती है जिसमें हमको वर्चुअल इमेज जैसी फीलिंग आने लगती है। और मैंने एग्जाम्पल बताया था आपको कि एक ऊँट वाला एग्जाम्पल, मिराज, मृग मरीचिका या मृग तृष्णा, जो भी इसको आप बोलना चाहो। लेकिन हमने उसको टेक्नोलॉजी में कैसे डेवलप कर लिया? ऑप्टिकल फाइबर केबल नेटवर्क। तो उस टीआईआर के कॉन्सेप्ट को हमने कहाँ यूटिलाइज कर लिया? टेक्नोलॉजी के रूप में अपने टेली कम्युनिकेशन में। With the help of TIR we can communicate to each other in very fast. Is that clear? तो हमने वहाँ पर क्या किया है, बहुत आसान तरीके से उस टीआईआर को यूज किया है किसमें? ऑप्टिकल फाइबर में। दूसरा हमने एक एग्जांपल दिया था आपको in the medical field, endoscopy. हमने एंडोस्कोपी में भी किसको यूज किया है? टीआईआर को यूज किया है। एक दूसरा से एग्जांपल देखते हैं, बहुत आसान सा। अब हो सकता है बहुत लोग इसको जानते भी ना हो या नहीं सुने होंगे। तो एक वर्ड यूज किया गया है और ये फ्यूचर का वर्ड है, थ्री पेरेंट बेबी। ये किसी ने सुना है? नहीं सुना है? नो नो, नॉट आईवीएफ। नाम सुना सुना लग रहा है। देखो ये मीमी वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, दिस इज नॉट सेरोगेसी। मैं सेरोगेसी की बात नहीं कर रहा हूँ। सेरोगेसी सुना है? सेरोगेसी अगर समझ में नहीं आया हो तो मीमी नाम की एक पिक्चर आई थी कृति सेनन की, देख लीजिएगा, ठीक है ना। वो सेरोगेसी के ऊपर बनी हुई पिक्चर है। थ्री पेरेंट बेबी में बेसिकली जो फर्टिलाइजेशन है, एक स्पर्म होगा और एक ओवम होगा, इनको क्या करेंगे हम क्रॉस करेंगे और आपका एक जाइगोट तैयार होता है, मतलब एक एम्ब्रियो या भ्रूण तैयार होता है। और <clears throat> इस भ्रूण से या इस भ्रूण के माइटोकॉन्ड्रिया, सेल में पढ़ाया गया होगा माइटोकॉन्ड्रिया, हम माइटोकॉन्ड्रिया को किसी थर्ड पर्सन के माइटोकॉन्ड्रिया से क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे। किसी थर्ड पर्सन के हम इसके रिप्लेस कर देंगे। इस टेक्निक को बोला जाता है थ्री पेरेंट बेबी। क्योंकि डीएनए, डीएनए सुना है, पढ़ाया गया उसमें, सेल में डीएनए पढ़ाया गया, सेल में डीएनए पढ़ाया गया है या नहीं पढ़ाया गया है, तो देख लेना। इसलिए मैंने कहा था कॉपी चलो ठीक है कल लेते आना, मैं देख लूंगा, उसमें अगर कुछ ऐसा बचा होगा तो उसको खत्म करवा दूंगा। DNA is the part of cell. DNA जो है सेल का हिस्सा होता है। डीएनए पाया कहाँ जाता है? इन द न्यूक्लियस, केंद्रक में। एंड अपार्ट फ्रॉम द केंद्रक, ये और दूसरी जगह कहाँ मिलता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। बट माइटोकॉन्ड्रिया में इसका परसेंटेज क्या होता है? बहुत कम होता है, तो ये किसी तरह के आपके जेनेटिक कैरेक्टर में बहुत बड़े बदलाव नहीं करता है, लेकिन बहुत बड़ी बीमारियों को क्या कर देता है? रिप्लेस कर देता है। तो इसके लिए इस टेक्निक को ब्रिटेन ने अभी अनुमति दी अपने यहाँ। This is the latest part of science and technology. आप लेटेस्ट पार्ट पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हमेशा यहाँ ये इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि आप जो भी कॉन्सेप्ट टेक्नोलॉजी का पढ़ेंगे उसमें हमेशा जो करंट का अपडेशन हो रहा है, क्वेश्चन हमेशा वहाँ से अराइज होएगा। Now come back to the science, specially for the biology. मैं बायोलॉजी पर चर्चा करूँगा आज। जो लोग बायोलॉजी के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते वो ये मान के चले कि बायोलॉजी को हमें दो पार्ट में पढ़ना है। इसमें दो पार्ट में, पहला हम लोग पढ़ेंगे ह्यूमन और एनिमल के फॉर्म में, मतलब human physiology, animal kingdom, these are the two basic parts, ठीक। और दूसरा हम लोग पढ़ेंगे प्लांट्स के रूप में। This is the important part because ये दोनों हिस्से आपके प्रीलिम्स एंड मेंस सब में वाइंड अप और कवर अप हो जाते हैं। मैं शुरुआत यहीं से करता हूँ क्योंकि कारण ये होता है मैं तुमको कोशिका नहीं दिखा सकता। देख सकते हो कोशिका? Not possible. मैंने कल ही बताया था, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि पहले आपको ये रियलाइज़ करवा दीजिए, करवा दिया जाए सब्जेक्ट बहुत आसान है। ये आपका भ्रम है जो आज तक आप उसको क्या मान के चल रहे थे, कठिन मान के चल रहे हैं। अगर वो आपके लिए आसान हो गया तो मुझे मेहनत कम और तुम तुमको आसानी ज़्यादा हो जाएगी। मतलब मुझे मेहनत कम करनी पड़ेगी और तुम्हारे लिए क्या हो जाएगी, आसानी हो जाएगी। नाउ बात करेंगे, टॉपिक शुरू करेंगे हम लोग ह्यूमन फिजियोलॉजी से, जिसमें आपने एक डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ रखा है। तो कुछ इसमें बेसिक टर्मिनोलॉजीज को देख लेते हैं। जीवन की आधारभूत इकाई, ये क्या है भाई? इसे क्या बोलते हैं? बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ या जीवन की आधारभूत इकाई। कुछ चीजें यहाँ पर देखो, दिमाग बैठा बैठालते चलना, इस तरह के बहुत सारी चीजें बाद में आएँगी। जब भी कहीं ये वर्ड मिले आधारभूत इकाई या basic structure, fundamental structure, functional unit, इसी नाम से मिलेगा। Functional unit of digestive system किसको बोला जाता है? फंक्शनल या basic unit of digestive system किसको बोला जाता है?
अच्छा कोशिका को, एंजाइम्स को, चलो। हाँ भाई, जी मैम, बैकग्राउंड है बायोलॉजी का आपका तो पता होना चाहिए था। खैर, what is the meaning of functional unit? पहला क्वेश्चन ये आ गया, what is the meaning of functional unit? ये फंक्शनल यूनिट एक्चुअल में होती क्या है, वो तो हम खोज लेंगे। हम खोज लेंगे कि जीवन का ये है, न्यूरो या नर्वस सिस्टम का ये है, या एक्सक्रीटरी सिस्टम का ये है, वो तो हम खोज लेंगे। लेकिन important thing, what is the meaning of आधारभूत इकाई या what is the meaning of basic unit, कोई बताना चाहेगा? बात को बड़े गौर से सुनो, ये जीवन की आधारभूत इकाई है। मैंने तुमसे कहा है कि केवल आधारभूत इकाई बताओ क्या होता है। वेरी गुड, इसके बिना जीवन संभव नहीं है। यानी कि जब पाचन पढ़ रहे होगे, डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ रहे होगे, तो वहां पे जो फंडामेंटल यूनिट होगी उसके बिना, या वो फाइनल पा, पा, पार्ट होगा जहां पे आपका डाइजेशन वाला हिस्सा क्या हो रहा होगा, कंप्लीट हो रहा होगा। या एक्सक्रीटरी वाले पार्ट को जब पढ़ोगे, मतलब उत्सर्जन तंत्र को पढ़ोगे, तो वहां पर वो हिस्सा होगा जो फाइनली क्या कर रहा होगा, एक्सक्रीशन को परफॉर्म करवा रहा होगा, जिसके बिना एक्सक्रीशन पॉसिबल नहीं है। Is that clear? Nervous system के अंदर चलोगे तो जो नर्वस सिस्टम के अंदर सिग्नल को ट्रांसमिट किया जा रहा होगा, दर्द किसको होता है? दिल को होता है कि तुमको होता है? लड़की छोड़ के चली जाती है, दर्द किसको होता है? दिल को होता है, दिमाग को होता है। वेरी गुड। अगर तुम्हारे चोट लग जाए तो दर्द किसको होगा? दिल की चोट की बात नहीं कर रहा, किसी ने झापड़ मारा है। वेरी गुड। मेरे पूछने का कहने का मतलब ये है, दोनों ही दर्द हैं। लड़की चाटा मारती है, दो प्रकार के दर्द उत्पन्न होते हैं। पहला गाल पे उत्पन्न होता है जो कुछ देर के लिए रहता है। दूसरा भावनात्मक दर्द होता है जो सदियों तक, पीढ़ियों तक हो सकता है कि दो तीन जन्मों तक बना रहे। और फिर वही कल मैंने बताया था ना कि वो ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, फिर हम आईएएस बन जाएंगे। अभी भी एक चीज़ हमेशा बताए दे रहे हैं, क्योंकि साइंस पढ़ रहे हो तो साइंस को साइंस की भाषा में मैं नहीं पढ़ाता हूँ। साइंस को तुमको उसी भाषा में पढ़ाऊंगा जिस भाषा में तुमको समझना आसान है। जैसे कंप्यूटर पढ़ाया था अभी तक, वैसे ही साइंस भी चलेगी। याद रखिएगा कि लाइफ में हमेशा बहुत खुश हो जाओ और बहुत दुख दुखी हो, उन दोनों ही अवस्थाओं में कभी कोई डिसीजन मत लेना। आसान भाषा में उसको बोलते हैं कि भावुक होकर के कभी कोई निर्णय मत लेना। कभी किसी को तुम्हारा <coughs> बच्चे भीख मांगते हैं ना जब, तो भावुक होकर के भीख मत दिया करो।
तुम तो भावुक हो गए कि वो पता चलो सारा पैसा इकट्ठा किया, वहाँ जाकर के सिगरेट पी रहा है। तो आपने तो उसको पैसा दिया किस उद्देश्य से कि ये अपना पेट भरेगा, लेकिन वो तो वहाँ जा कर के बढ़िया अपने नर्वस सिस्टम को रिलैक्स कर रहा है। जीवन भर का आनंद उसको मिल रहा है, कहीं गांजा ले रहा है, कहीं चरस ले रहा है, कहीं अफीम ले रहा है। ठीक है ना? तो लॉजिकल हो, पैसा मत दो, उसे बोलो क्या खाना है बताओ। हाँ बस दुकान देख करके बात करना। तो ऐसी डिमांड ना कर रख दे कि तुम भी ना खाए हो, तुम्हारी भी इच्छा होगी मैं भी एक दिन यहाँ खाऊँगा। ठीक है? मैक्सिमम समोसा मांगेगा या मैक्सिमम पोहा जलेबी खा लेगा, यही तो करेगा, लेकिन वो एक पौष्टिक चीज़ उस तक पहुंचेगी। क्लियर है? तो आपके पैसों का जो उपयोग होगा वो सदुपयोग में आएगा, दुरुपयोग में नहीं आएगा। लेकिन हम लोग क्या थे, पल्ला झाड़ते हमने तो पैसा दे दिया, उसकी मर्जी जो मन है वो करे। वो तो उसके अंदर इच्छा है ना, उसने नर्वस सिस्टम को क्या करना, रिलैक्स करना, तो उसके लिए तो कहाँ जाएगा, नशे की तलाश में। तो तुम यहाँ नशे की तलाश में आ जाओ वापस। तो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ या कभी भी बेसिक यूनिट का मतलब क्या होता है कि वो फाइनल पॉइंट या वो फाइनल स्टेज जहाँ पर वो चीज़ क्या हो रही है, परफॉर्म हो रही है। यानी जीवन की शुरुआत कहाँ से होगी? आप सुनना बात को बड़े गौर से। देखो यहाँ पे मैं आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ, मैं आपको कहानी सुना रहा हूँ, और कहानी का हर कैरेक्टर इंपॉर्टेंट है। ये सबसे महत्वपूर्ण कैरेक्टर है। कैसे बताता हूँ? छिपकली देखे हो? नहीं देखे हो? कि पूंछ कट जाती है कि खुद ही गिरा देती है? क्यों? नाजुक होती है तो इतनी बड़ी पूंछ लेके टहल कह रही है। वेरी गुड, उसकी बात सुनो, बड़ी अच्छी बात बता रहा है। हाँ बताओ। वेरी गुड। देखो ऐसा तो नहीं लग रहा है कि साइंस पढ़ रहे हो तुम, तो मैंने छिपकली की बात करी है। छिपकली के अंदर एक सबसे खास बात होती है कि वो अपनी पूंछ को स्वयं गिरा सकती है। दो कंडीशन होती है, या तो उस पर हमला हो रहा है या उसे किसी ऐसे शिकार का पीछा करना है जो उससे तेज भाग रहा है। दोनों ही कंडीशन में उसकी पूंछ जो होती है भारी हो जाती है, तो उसको लगता है कि इसको पहले क्या करो, अपने पास से हटाओ, वजन हल्का करो, तेज भागना है। जैसे तुम्हारे पीछे कोई कुत्ता उत्ता पड़ जाए, तुम बहुत अच्छा हाई हील पहन के जा रहे हो, तो क्या करोगे? हाई हील पहन के नहीं दौड़ोगे, फिर क्या करोगे? हाई हील को किनारे फेंकोगे कि इसको तो बाद में हम फिर से क्या करेंगे, खरीद लेंगे, पहले जान बचानी है। Is that clear? तो छिपकली ये पर्पस इस अपने इस पर्पस को पूरा करती है, लेकिन कुछ दिनों के बाद वो पूंछ वापस आ जाती है। कैसे? क्योंकि उसके पास रीजनरेशन, उसके सेल्स में रीजनरेशन का क्या है, पावर है। आपके शरीर में है ऐसा कोई अंग?
Very good, liver and skin, त्वचा और यकृत दोनों के ही अंदर रीजनरेशन पावर सबसे ज़्यादा होती है। लेकिन अगर मैं आपसे थोड़ा और डेप्थ में जाके पूछूं कि अगर तुम्हारा किसी ने, धार्मिक कथाओं पे नहीं जाएंगे, अगर तुम्हारा किसी ने हाथ काट दिया, मैं बोलने वाला था गर्दन काट दिया, अगर तुम्हारा किसी ने हाथ काट दिया तो क्या ये पॉसिबल है कि वापस से ये हाथ रीजनरेट हो जाए? लेकिन बात को बड़े गौर सुनिएगा, लेकिन अगर तुम्हारे पास वो सेल आ जाए जिस सेल में ये क्षमता है कि वो क्या कर सकता है, फिर से खुद को रीजनरेट कर सकता है, तो क्या पॉसिबल है? अब जैसे ही ये पार्ट हो गया साइंस का, समझ में आया कुछ? जैसे इसको टेक्नोलॉजी की तरफ हम लेकर चलते हैं तो हम वहां पर एक नाम पढ़ते हैं, स्टेम सेल। नाम सुना है? सुना है? नहीं सुना है? लोग स्टेम सेल प्रिजर्व कराते हैं, बताएंगे क्यों अभी बाद में बताएंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग, तुमको बड़ा आनंद आएगा इसको, कहेंगे अच्छा दुनिया ऐसी भी हो सकती है, क्योंकि हम क्या होता है दुनिया को उसी निगाह से देख रहे होते हैं जितनी हमको दिखाई पड़ रही होती है। मैंने कल कहा था बढ़िया से पढ़ना है तो खुद को क्या बन, बना लो, धृतराष्ट्र, और अपने टीचर को, अपने मेंटोर को क्या बना लो, संजय। पूरी महाभारत तुमको साक्षात दिखाई पड़ेगी, आंख नहीं है तब भी दिखाई पड़ेगी। देखना पड़ेगा और से। जब भ्रूण का निर्माण होता है, भ्रूण का निर्माण कैसे होता है? With the help of two products, one is called sperm and the ovum. ये क्या बनाते हैं? एक जाइगोट तैयार करते हैं, जिसको हम लोग आसान भाषा में बोल सकते हैं कि एम्ब्रियो है, भ्रूण है, इनिशियल स्टेज। यहां पे हाथ पैर बने हैं क्या? लेकिन नौ महीने में हाथ पैर पूरी बॉडी का डेवलपमेंट, यानी कि यहां पर वो सेल मौजूद है जो किसको डेवलप कर रही है? पूरे बॉडी के ऑर्गन्स और पूरे बॉडी के स्ट्रक्चर को। यानी स्टेम सेल कहां छुपा हुआ है? यहां पे। क्लियर है? अगर आप इसको प्राप्त कर सकते हैं या अगर आप इसका कुछ हिस्सा प्राप्त कर सकते हैं, उसको क्या करवा दें? प्रिजर्व करा दें for the purpose of future, कि भविष्य में मेरी किडनी खराब हो गई तो किडनी जब खराब होती है तो हमें क्या चाहिए होती है? नई किडनी चाहिए होती है। हम इसी स्टेम सेल से क्या करेंगे? नई किडनी प्रोड्यूस करवाएंगे, और चूंकि इसके अंदर हमारा ही डीएनए है, हमारा ही जेनेटिक कोड है, आसानी से हमारे बॉडी में क्या होगा? ऑर्गन ट्रांसप्लांट क्लियर हो जाएगा। क्योंकि ऑर्गन ट्रांसप्लांट में सबसे पहली चीज़ होती है कि ऑर्गन एक्सेप्ट होगा या नहीं होगा। देखोगे जब भी ऑर्गन ट्रांसप्लांट ऑर्गन डोनर खोजे जाते हैं प्राइमरी, कि फैमिली में ही कोई मिल जाए, क्योंकि जेनेटिक कोड अगर सेम मिल जाएगा तो आसानी से आपकी बॉडी उसको क्या कर लेगी, एक्सेप्ट कर लेगी। लेकिन ये तो आपकी ही बॉडी का कोड है आसानी से। इज दैट क्लियर? यानी कि अगर किसी भी सेल के अंदर ये पावर है जो इस भ्रूण के पास होती है, इस एम्ब्रियो के पास होती है, तो वो क्या डेवलप कर सकता है, पूरा स्ट्रक्चर तैयार कर सकता है। समझ में आ रही बात कि नहीं आ रही? ये यही होता ही है। आपके जो क्या कहते हैं माँ होती है, माँ के गर्भ में या माँ के पेट में जो एम्ब्रियो होता है वो नौ महीने का टाइम लेता है अपने पूरे स्ट्रक्चर को तैयार करने में। इसमें माँ का हेल्प इसमें इतना होता है कि माँ उसको क्या देती है, एनवायरनमेंट देती है। माँ का रोल इतना होता है कि वो उसको, मैंने कल कहा था कि एक स्त्री का जीवन सबसे कठिन जीवन होता है क्योंकि उसको अपने ज़िंदगी में बड़े कठिन बदलाव देखने पड़ते हैं, which is not possible for man. ठीक है, तो ये बात समझ में आ गई सेल की पावर क्या है। इसीलिए सेल को क्या बोला जाता है, जीवन की आधारभूत इकाई। आज समझ में आ गया ना क्यों बोला जाता है। और इसी सेल को ही जब हम किसमें पढ़ते हैं, एनिमल किंगडम में पढ़ते हैं। किसमें पढ़ते हैं? Animal kingdom. Classification of animal kingdom. Classification word सुने हो ना, क्या मतलब होता है? वर्गीकरण का मतलब क्या होता है? तो मुझे पता है क्लासिफिकेशन का मतलब वर्गीकरण होता है। वर्गीकरण का मतलब होता क्या है, कैसे बांटता, कैसे बांटा जाता है? आप, आप, मैं आपको, मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ। आप इंटरव्यू में बैठे हैं तो आपका बैकग्राउंड साइंस है, आप उससे आप, आपसे इतने पूछा कि आपने क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल किंगडम या प्लांट किंगडम पढ़ा है, ऐसा कुछ अपने सिलेबस में, जो कि हाई स्कूल तक दसवीं तक हर कोई पढ़ता है। इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता कि दसवीं तक बायोलॉजी नहीं पढ़ी है। कोई है ऐसा? दसवीं तक हर कोई बायोलॉजी पढ़ के आता है और हर कोई उतनी ही बायोलॉजी आपके एग्जाम में आती है जो दसवीं तक पढ़ी जाती है, क्योंकि हमने उसको एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा है, इसलिए हमें याद नहीं है। अब देखो अब, अब कैसे याद हो रही चीज़ें, क्योंकि अब आपको क्या है, आवश्यकता किसकी, नौकरी की। तुम इसलिए मेरे पास नहीं आए हो क्योंकि तुमको साइंस और टेक सीखना है, तुम इसलिए यहाँ नहीं बैठे हो। ना ही मैं इतना अच्छा ओरेटर हूँ, ना ही मैं कैटरीना कैफ मुझे देखने आए हो। तुम इसलिए आए हो क्योंकि तुम्हारी आवश्यकता है कि तुम्हारे एग्जाम में ये सब्जेक्ट आना है और तुम्हें वो सीखना है। और तुम्हें वो कैसे सीखना है, बहुत आसान, बहुत सरल और सुगम भाषा और सुगम शब्दों में सीखना है। मेरे लिए भाषा कभी मैटर नहीं करती है। पर्सन चाहे यहाँ पर हिंदी का हो चाहे इंग्लिश का हो, पहली चीज़ मैटर करती है उसको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, लैंग्वेज तो हम उसको बता देंगे, ठीक है ना। तो <clears throat> आप बैठे इंटरव्यू में, आपसे उसने यही पूछा what is the meaning of classification, और बताओ, उसको जनरलाइज करो, जनरलाइज करो। मैंने हमेशा कहा कि इंटरव्यू का मतलब होता है कि आपका वो आ, क्या देखते हैं, और कोई, मैं वर्गीकरण पूछ रहा हूँ, तुम लोग तो एनिमल किंगडम में फंस गए हो, इसे बोलते हैं, इसे इसे मेरी बात सुनो, मेरी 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 बात सुनो, इसे बोलते हैं कि तुम्हारे लिए जो है वहाँ पर आ, सोने का ताज रखा था, तुम बेवजह यहाँ जो है मखमल के गद्दे पे सो रहे हो। वहाँ तक की दुनिया देखो ना, वर्गीकरण को सामान्य शब्दों में क्या आप कैसे डिफाइन करोगे? केंद्र को लेकर के। और आसान कीजिए, आपको, आप पहुँच गई हैं, आपके पास अब केवल शब्द की कमी है, आप समझ गई हैं वर्गीकरण का मतलब जो मैं पूछना चाह रहा हूँ, लेकिन आपके पास अब किसकी कमी आ रही है? शब्दों की, और शब्दों की कमी ही आपको खत्म करनी है, क्योंकि आपके दिमाग में है नहीं इसलिए बाहर नहीं आएँगे। आपके दिमाग में नहीं है शब्द, वो वो शब्दावली नहीं है, वो वोकैबुलरी नहीं है। वो वोकैबुलरी कब डेवलप होगी? जब आप बहुत सारी चीज़ों को पढ़ेंगे तब वो वोकैबुलरी अपने आप डेवलप हो जाएगी। बच्चे को, छोटे बच्चे को हम लोग डिक्शनरी नहीं दे देते हैं शुरुआत में, वो हमसे और हमारे सराउंडिंग के अंदर जो बातचीत चल रही होती है उसी सीख जाता है, ठीक है ना। देखिए, कुछ विशिष्ट लक्षणों के आधार पे, विशेषताओं के आधार पे जो किसी में एक समान पाई जा रही है, उसके आधार पे हम क्या करते हैं, उनको बांटना शुरू करते हैं। वर्गीकरण का मतलब सामान्य शब्दों में इतना है। सॉरी मैं सुन नहीं पाया था, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि वर्गीकरण में आप देखोगे, जैसे यहाँ पर कोशिका है तो कोशिका को जो हम लोग देखते हैं तो किसी में एक कोशिका है, किसी में बहुत सारी कोशिका, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटोजोआ एंड मेटाजोआ। देखो एक दूसरा तरीका दिखाते हैं वर्गीकरण का। हम लोग कास्ट के आधार पे अपने आप को क्लासीफाई कर सकते हैं, रिलीजन के आधार पे क्लासीफाई कर सकते हैं, मतलब कुछ समान गुण जो किसी एक ही वर्ग में पाए जा रहे हैं दूसरे में नहीं पाए जा रहे हैं, उसके आधार पे हम क्या करते हैं, डिवीजन करना शुरू करते हैं। That is called classification in very simple and crystal clear words. जैसे यहाँ पर कितने लोग रोजगार में हैं। रोजगार का मतलब होता है किसी भी तरह का आय का स्रोत आपके पास है, आपकी मेहनत के बाद। मैं फ्री वाला नहीं करूँगी, पॉकेट मनी वाला, यहाँ कोई नहीं है, है। मान लो कुछ लोग ट्यूशन पढ़ा रहे हैं, कुछ लोग कहीं पर पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं, या कहीं पर कोई सरकारी कर्मचारी है, ठीक है। तो अब क्या हो गया, एक श्रेणी किसकी बन गई, एम्प्लॉयड एंड अनएम्प्लॉयड। अब जब एम्प्लॉयड में आओगे तो फिर दो कैटेगरी दिखाई पड़ेगी, government employed and private employed. Private में जाएँगे तो फिर आपको दो कैटेगरी दिखाई पड़ेगी, गवर्नमेंट में जाओगे तो वही है, class A, class B, class C, gazetted और नॉन गेस्टेड। और प्राइवेट में आएँगे तो फिर आपको दो कैटेगरी, ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड।
This is called classification. तो क्लासिफिकेशन आप कहीं पे भी किसी पे भी कर सकते हैं। यहाँ का मतलब क्या है कि जब हम स्ट्रक्चर पढ़ने शुरू करते हैं किंगडम में, तो किंगडम में हम लोग जो पहला क्लासिफिकेशन करते हैं अकॉर्डिंग टू सेल करते हैं, because this is the basic structure of life. Life क्यों है ये समझा दिया मैंने कि लाइफ के लिए बेसिक स्ट्रक्चर क्यों माना जाता है। Is that clear? दूसरी चीज, जब बहुत सारी कोशिकाएँ आपस में मिलती हैं तो क्या बनाती हैं? वेरी गुड, किसने बोला है? आपने? वेरी गुड। इंग्लिश में क्या बोलते हैं भाई इसको? और ये बहुत सारे ऊतक आपस में मिलकर के क्या बनाते हैं? अभी संरचना कैसे बनेगी भाई? ऑर्गन। और इसके बाद हम लोग एक शब्द और पढ़ते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? और फिर आपके शरीर का निर्माण। Now my question is, what is organ and what is organ system? Question तैयार कर लो दिमाग में। हाँ, मैं बहुत आसान करने वाला हूँ। हाँ, तुम लोग पहले बोल लो। हाँ, ओके, हाँ, ओके। और कोई बहुत बढ़िया बोला इन्होंने। हाँ, मेंस में ऐसा लिखोगे ना तो बोलेगा अच्छा। मेरी आप दोनों की बात को मैं कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहा हूँ, बात को बड़े गौर से सुनिएगा, ठीक है ना। देखो, इसलिए बोलते हैं संवाद होना बहुत जरूरी है। एक वन साइड का मैं बोले पड़ा हूँ, तुम सुने पड़े हो, तो मज़ा नहीं आता है। तुम्हारे मन के अंदर क्या विचार चल रहा है वो भी जानना बहुत जरूरी है। जैसे उन्होंने बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट दिया, मैं पहली बार ऐसा सुना कि हाँ ठीक है। आपने एक बात बोली और आपने एक बात बोली, दोनों बातों में थोड़ा सा बड़े गौर से इस चीज़ को नोटिस करना कि ये बोल रहे हैं ब्रेन, तो मैं अगर ये बोलूँ कि ब्रेन, लीवर और किडनी, ये सभी क्या ऑर्गन सिस्टम में आएँगे? एक ऑर्गन सिस्टम में आएँगे? मैंने मेरा क्वेश्चन सुन लेना, ये तो कंफर्म हो ना कि ब्रेन, लीवर और किडनी ये तीनों क्या है? ऑर्गन है। इससे कोई डिनाई करने वाला है? नहीं। मस्तिष्क, यकृत और किडनी तीनों ही क्या हैं? अंग है। इसको कोई डिनाई कर सकता है? कोई नहीं। लेकिन मैं अगर ये पूछूँ कि क्या ये तीनों एक ही अंग तंत्र में आएँगे? क्यों?
तो डेफिनेशन क्या बनेगी? अंगों का वो विशिष्ट या अंगों का वो ग्रुप, विभिन्न अंगों का वो ग्रुप जो किसी एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म कर रहा है। कठिन था या सरल था? नहीं समझ में आया? नहीं आया ना? उड़ गया ना? देखो मैम, यहाँ पर <clears throat> लीवर हो सकता है, ब्रेन हो सकता है, किडनी हो सकती है, और भी हो सकते हैं जो भी आप जोड़ना चाहो, हार्ट हो सकता है, बिना इसके तो जीवन अधूरा है, ठीक है, बिना दिल के सब कुछ अधूरा है। लेकिन हाँ, आंख भी हो सकती है, लेकिन धमनी शिरा सब कुछ जो भी आपके बॉडी के अंदर जितने पार्ट्स हैं सब। अब सुनो, मैं ये कह रहा हूं, क्या लीवर, ब्रेन और किडनी एक ही ऑर्गन सिस्टम के पार्ट होंगे? क्यों नहीं होंगे? क्योंकि ये तीनों अलग-अलग काम कर रहे हैं। यानी कि अंगों का वो समूह, the group of multiple organs which perform a specific task, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम, तो पाचन की क्रिया में सम्मिलित होने वाले वो सभी अंग, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, रुधिर परिसंचरण तंत्र, यानी कि रुधिर को यानी कि ब्लड को पूरे बॉडी में फ्लो करवाने के लिए हमको जितने भी ऑर्गन्स चाहिए वो क्या कहलाएंगे आपके? ब्लड सर्कुलेटरी, क्लियर है। एक्सक्रीटरी सिस्टम, उत्सर्जन तंत्र, तो उत्सर्जन की प्रक्रिया को पूरा कराने के लिए जिन भी अंगों की आवश्यकता पड़ेगी वो क्या कहलाएंगे? एक्सक्रीटरी सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम। समझ में आया? नहीं आया? लिख पाओगे डेफिनेशन? अंग और अंग तंत्र का अंतर यही है कि अंग ऊतकों से मिलकर के बनते हैं, वो क्या कहलाते हैं? अंग कहलाते हैं। लेकिन अंग तंत्र क्या होते हैं कि बहुत सारे अंग आपस में मिलकर के किसी एक विशिष्ट कार्य को ही संपादित कर रहे हो या पूरा कर रहे हो। The multiple group of organs which perform a certain specific task known as a, the group of organ known as a organ system, like digestive system, like skeletal system, like a blood circulatory system, like a nervous system, like excretory system. तो ये सभी क्या है आपके कुछ स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म कर रहे हैं। एक्सक्रीशन किडनी के द्वारा, ब्लड सर्कुलेशन, अब ब्लड सर्कुलेशन को देखो, ब्लड सर्कुलेशन में कौन कौन चाहिए? पहला तो ब्लड ही चाहिए, हाँ या ना? दूसरा धमनी शिरा की बात ना किया करो। दूसरा ब्लड को फ्लो करने के लिए क्या चाहिए? पाइप चाहिए। मैंने कहा आसान भाषा में, फिर पाइप का नाम हम दे देंगे धमनी और शिरा और ब्लड कैपिलरीज, नाम हम दे देंगे बाद में। लेकिन ये अपने आप थोड़ी बहेगा, किसको सपना आएगा कि चलो यहां से चलते हैं आज नीचे तक पहुंचते हैं यात्रा करने। क्या चाहिए? समरसेबल पंप चाहिए कि नहीं चाहिए? समरसेबल पंप घर में होता है ना, किसके लिए होता है? मोटर होती है घर में, किस काम के लिए? उस पानी को ऊपर चढ़ाने के लिए, और ग्रेविटी से वो पानी नीचे अपने आप आ जाता है।
लेकिन हमारे बॉडी में ऐसा नहीं, हमारे बॉडी में आपको इसी सबमर्सिबल पंप पे निर्भर रहना पड़ता है। हाँ या ना? आसान लग रहा है कि कठिन लग रहा है? समझ है? किसको मज़ा आ रही है? <coughs> आनंद की अनुभूति हो रही है। पढ़ते समय जब आनंद की अनुभूति हो तो इसका मतलब है कि आप मोक्ष की, मोक्ष प्राप्ति की ओर है। <laughs> आपको निर्वाण मिलेगा, कैवल्य मिलेगा, ठीक है ना? निर्वाण और कैवल्य की प्राप्ति होगी। और यही आपके जीवन का अंतिम सत्य भी है कि आपको अपना ऑर्गन सिस्टम जानना चाहिए। बायोलॉजी अपने आप आसान हो जाएगी। किसी भी सब्जेक्ट का सबसे पहला काम है सब्जेक्ट को क्या करो भैया? आसान करो, फिर उसको पढ़ना शुरू करो। जब तक वो कठिन बना के रखे रहोगे, ब्रह्मा भी आके पढ़ा दे तुम्हारे दिमाग में नहीं जाएगा। माता सरस्वती खुद बोले कि हम तुम्हारे कंठ में और तुम्हारे जीभ पे बैठे हैं, तुम लिखो और सब सही होएगा। सही इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि तुमको क्या लगा हुआ है? कठिन। नोट करिए इसको, एक दो हेडिंग डाल के लिख लीजिएगा, पॉइंट लिख लीजिएगा। इसको बना लिया? पहला पॉइंट लिखिएगा, cell is the basic structure of life. Cell is the basic structure of life. Cell, cell मतलब कोशिका जीवन का आधारभूत इकाई है, जीवन की आधारभूत इकाई है। फिर लिखिएगा ऑर्गन, अंग। अंग लिख लीजिएगा। कई सारे ऊतकों से मिलके अंगों का निर्माण होता है। A group of tissue made organs, a group of tissue made organs. कई सारे ऊतकों से मिलकर इसका निर्माण होता है, अंग का निर्माण होता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, थर्ड वन, ऑर्गन सिस्टम में लिखिएगा, a group of multiple organs, group of multiple organs Which perform which perform a certain task known as a organ system. Hindi में बोलूं, कई सारे अंगों का समूह, कई सारे अंगों का समूह जो किसी विशिष्ट कार्य को, किसी विशिष्ट कार्य को पूरा कर रहे हो, अंग तंत्र कहलाता है। जैसे जैसे तंत्रिका तंत्र, श्वसन तंत्र, तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम, उत्सर्जन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, रुधिर परिसंचरण तंत्र, रुधिर परिसंचरण तंत्र। ठीक है, नोट कर लिया? ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम या रुधिर परिसंचरण तंत्र। अब तुम ये बताओ खुद सोच करके, तुमको सबसे कठिन ऑर्गन सिस्टम कौन सा लगता है, कौन सा पढ़ना चाहते हो सबसे पहले? देखो कोई ऑर्डर है नहीं, इसको कोई ऑर्डर नहीं होगी, तुमको हर ऑर्गन सिस्टम को इंडिविजुअल पढ़ना है। मैं तुमको एक जनरलाइज चीज बाद में बताऊंगा, पहले तुम बताओ, तो पोल ले लेता हूँ। ये डाइजेस्टिव पढ़ना चाहते हैं, कोई बात नहीं, डाइजेस्टिव से क्वेश्चन ज़्यादा आता है, ठीक है। और बताओ, रेस्पिरेटरी नहीं नहीं, उसमें ऊपर ऊपर तो ब्रेन आता है, तंत्रिका से क्वेश्चन बहुत आता है। तंत्रिका तंत्र पढ़ा दें, तंत्रिका तंत्र पहले पढ़ लेते हैं। परेशान हो, चार दिन में ये पूरा खत्म हो जाएगा, ये कंप्लीट जितने ऑर्गन सिस्टम है, जितने आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं, सब खत्म हो जाएगा, बिल्कुल परेशान मत हो। मोर देन सेवेंटी परसेंट मैं खत्म करके ही जाऊंगा, दैट्स माई प्रॉमिस। ठीक है, मतलब मैं जितने मेजर पार्ट हैं उनको ख़त्म करके जाऊंगा। अब वो अलग बात है कि संडे को आ, मैं कितना क्लास ले पाता हूँ, ठीक है, संडे को भी क्लास रहेगी हो सकता है मेरी। बात करते हैं सबसे पहले तंत्रिका तंत्र की।
देखो, दो तरीके हैं पढ़ने के। पहले ये कलेक्टर वाली भाषा में पढ़ना है, उसमें पढ़ना है कि आम भाषा में पढ़ना है। आम भाषा में पहले पढ़ लो, कलेक्टर वाली भाषा में तुमको हम याद करवा लेंगे, ठीक है ना। तंत्रिका तंत्र मतलब नर्वस सिस्टम। कुछ चीजें दिमाग में अभी से बैठालना शुरू कर दो। तंत्रिका तंत्र की कार्यात्मक इकाई किसको कहा जाता है? न्यूरॉन्स को कहा जाता है। द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ या common fundamental structure of nervous system known as neurons. Neurons यानी कि एक संरचना होगी। अगर आपसे कोई पेपर में पूछ दे, आपसे कोई ये पूछ दे कि आपके मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है, तो विश्वन तंत्रिका तंत्र। तो तंत्रिका कोशिका है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है, the largest cell of human structure या human body known as a neurons या आपका नर्वस सिस्टम। पूरा तंत्रिका जो है आपकी सबसे बड़ी कोशिका के रूप में मानी जाती है। दूसरा पॉइंट यहीं से याद रखना कि आपके पूरे बॉडी के अंदर जो सबसे कम रीजनरेशन पावर होती है, रीजनरेशन का मतलब फिर से उगने की क्षमता, इसको हिंदी में बोलते हैं पुनरुद्भवन क्षमता। क्या बोलते हैं? पुनरुद्भवन क्षमता। हिंदी में देखना चाहो हिंदी में, अंग्रेजी में चाहे अंग्रेजी में। द लीस्ट रीजनरेशन पावर या रिप्रोड्यूसिंग पावर किसमें होती है? नर्वस सिस्टम में। बड़े गौर से तुमको इसका एग्जाम्पल दे रहा हूं। अगर किसी व्यक्ति को पैरालिटिक या पैरालिसिस का अटैक पड़ता है तो वो बहुत प्रयास करे, वो पहले जैसा नहीं हो पाता है। कारण ये होता है कि जो आपकी ब्रेन सेल्स होती है, जो आपकी नर्वस सेल्स होती हैं, वो अगर कहीं पर डैमेज हो गई तो एक तो उनके वापस से रीजनरेट होने में बहुत टाइम लगता है, उसमें वापस से रिस्पॉन्स आने में बहुत टाइम लग जाता है। इसलिए माना जाता है कि इसमें अगर किसी तरह की क्षति होती है, कोई नुकसान होता है, आप उसको जल्दी पूरा नहीं कर सकते। इज दैट क्लियर? तो लीस्ट रीजनरेशन पावर है एंड द लॉन्गेस्ट सेल है। याद कर लिए यहीं से। मतलब सबसे कम पुनरुद्भवन क्षमता किसमें होती है? तंत्रिका कोशिका में या तंत्रिका तंत्र में। और सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? तंत्रिका कोशिका होती है। दूसरी बात, हाँ, तंत्र का मतलब होता है कि इसके अंदर जितने भी पार्ट्स होंगे जो उस तंत्र, तंत्रिकीय संचार को क्या कर रहे होंगे, कम्युनिकेट कर रहे होंगे आपके पूरे शरीर में, नोन एज अ तंत्रिका तंत्र। ठीक है, जिसके लिए हमारा जो बेसिक स्ट्रक्चर है, बेसिक स्ट्रक्चर का मतलब इस चीज सिग्नल को भेजेगा कौन, वो कौन होगा? तंत्रिका तंत्र की कार्यात्मक इकाई मतलब न्यूरॉन। वो कौन होगा? न्यूरॉन्स। एक काम करते हैं ना, प्रैक्टिकल एग्जांपल लेते हैं।
ऐसे करके इसको बहुत ताकत से, तुमको दर्द कम हो तो किसी दूसरे को अपना हाथ पकड़ा दो, वो जब ताकत से दबाएगा तुमको दर्द होना कुछ देर में शुरू हो जाएगा, क्योंकि तुम अपना प्रेशर कम ज़्यादा कर सकते हो। लेकिन जैसे ही यहाँ दबाना शुरू करोगे तो क्या होगा, दर्द तुमको नहीं होगा। यहाँ पे जैसे ही दबाओगे तुमको यहाँ से एक सिग्नल जाना शुरू मिलेगा, कहाँ पे पहुंचेगा ये, ब्रेन तक। अब ब्रेन बोलेगा दर्द हो रहा है, जल्दी से क्या करो, उस हाथ को हटाओ यहाँ से। दूसरा एग्जाम्पल, तुम चल रहे हो, ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, सामने सांप आकर के खड़ा हो जाए, दोस्ती करोगे उससे, क्या करोगे? अपना रिएक्शन देखिएगा उस समय, आपके रिफ्लेक्स एक्शंस आ जाएंगे। क्यों? आपका नर्वस सिस्टम आपको क्या कर रहा है, रिस्पॉन्ड दे रहा है। ऐसा नहीं है, बच्चों में समस्या होती है। बच्चों में आप देखोगे शुरुआती दौर पे जो बच्चे होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, उनमें ये प्रॉपर रिफ्लेक्स एक्शन नहीं मिलते। क्यों? क्योंकि उनको दुनिया की समझ नहीं होती है, कौन मेरे लिए अच्छा है, कौन मेरे लिए ख़राब है, तो कुछ नहीं पता होता। उसको कौन सिखाता है? हम और आप। हम और आप उसको बताते हैं कि ये चीज़ अच्छी है, ये चीज़ ख़राब है। उसको तो ज़मीन में कुछ भी पड़ा वो उठा के खा लेता है। कुत्तों से देखिए बच्चे कितना प्यार से खेलते हैं, उनको इससे मतलब नहीं वो काटेगा या उसको हो सकता है दहाड़ेगा, उसको इससे मतलब है कि कुत्ता है बढ़िया है, या पालतू है, इसको बढ़िया इसके जीभ पकड़ के खींच ले आओ। मैं तो अपने घर में रोज़ देखता हूँ। तो कहने का मतलब ये है कि बच्चा हो सकता है कि जान, क्योंकि उसके पास जानकारी नहीं कि उसके लिए कौन इसमें क्या है, खतरा है, कौन खतरा नहीं है। लेकिन उसको ये भी पता है कि अगर आप उसको बहुत तेजी से आंखों पे कोई चीज़ लेके आएंगे, पलक अपने आप बंद कर लेगा वो। ये उसका नेचुरल है। कुछ हम क्या करते हैं, अपने सराउंडिंग से सीखते हैं। ठीक है, तुम्हारा दोस्त आ रहा होगा, तुम नहीं भागोगे, लेकिन तुमने अगर किसी से पैसे ले रखे हैं, उसको दूर से देखते ही या तो तुमको पसीना होना शुरू हो जाएगा, अब ये पैसा मांग लेगा। होता है ना कभी कभी। और अभी जब हार्मोन पढ़ोगे तो एक हार्मोन का नाम सुनोगे, एड्रेनलिन या एपिनेफ्रिन। तो क्या बोलते हैं? लड़ो या नहीं नहीं भेड़ो, काहे को भेड़ोगे, लड़ो या उड़ो, लड़ो या भिड़ो उड़ो, जो भी आपको है इसको थ्री एफ हार्मोन बोला जाता है। तो उस सिचुएशन में जब कभी फंसोगे तो बताएंगे, जब सिचुएशन आएगी तो सिचुएशन बता दे रहा हूँ। वीडियो कॉलिंग कर रहे हो आप, टंकी बढ़िया बैठ करके, कोना कोंटा कोना एक पकड़ लिया है, और बिल्कुल लास्ट मोमेंट है, आप अपनी गर्लफ्रेंड से बस फ़ोन रखने की बात ही कर रहे थे, एकदम से बगल में आके आपके पापा या मम्मी खड़े हो जाएं दोनों एंड पे। उस समय की जो सिचुएशन होगी वो क्या होगी, थ्री एफ हार्मोन वाली कंडीशन आ जाएगी, या तो लड़ो, नहीं मम्मी अब यही तुम्हारी बहू है, नहीं ये हमारी मैम है, नहीं ये रिश्तेदार है, दोस्त के रिश्तेदार, या उड़ो, मतलब ठीक है मार पड़ेगी अब निकल लेते हैं यहाँ से। तो वो जो सिचुएशन होगी वो उस समय आपका हार्ट बीट बढ़ जाएगा, पसीना बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाएगा। होता है ना ऐसा? जो लोग एक्सपीरियंस होल्डर हैं उनको बहुत अच्छे से पता होगा। जिस समय आपका झूठ पकड़ा जाता है और आप अपने बचने का रास्ता खोज रहे होते हैं, यानी कि आप क्या कर रहे हैं, सर्वाइव कर रहे हैं, लड़ रहे हैं इस बात के लिए कि अभी हम सही है, वहाँ पर आपका थ्री एफ हार्मोन यानी कि एड्रेनलिन रश हो रहा होता है। कभी कभी पेशेंट को बचाने के लिए एड्रेनलिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं। जब पेशेंट बिल्कुल कोमा में जा रहा होता है तो उसके हार्ट को फिर से एक बार शुरू करने के लिए वो वापस पूरे बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन शुरू कर दे तेज़ी से, उसको एड्रेनलिन का इंजेक्शन। जिन लोगों ने पबजी खेला होगा उनको बहुत अच्छे से पता होगा कि जैसे वो पबजी वाला इंजेक्शन वाला शॉट पड़ता है फिर हमारे अंदर एनर्जी आ जाती है, बहुत देर तक हम लोग किसी भी सर्किल से आगे निकल जाते हैं। देखिए साइंस आपके आसपास घूम रही है, हम बस उसको पहचान नहीं पाते हैं। पहचानने का तरीका बदलो, देखो बड़ा आसान है। तो तंत्रिका तंत्र में सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि शरीर के अंदर जितनी भी सूचनाएँ होती हैं, ठीक है, दो प्रकार की सूचनाएँ चलेंगी। सूचनाएँ दो प्रकार की चलेंगी। एक जानकारी ब्लड लेके ट्रैवल करता है। अब जब ब्लड पढ़ाएँगे तो ब्लड का मतलब पता है क्या होता है? ब्लड का मतलब क्या होता है? हम लोग क्या पढ़ते हैं? तरल संयोजी ऊतक। क्या पढ़ते हैं हिंदी में? तरल संयोजी ऊतक, अंग्रेजी में फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। वो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू नहीं होता है, वो ट्रांसपोर्टर होता है, ट्रक वाला होता है। जितना कुछ भी तुम्हारे बॉडी के अंदर घूम रहा है, आचार विचार छोड़ दो, जितना कुछ भी घूम रहा है, चाहे वो प्रोटीन हो, चाहे वो फैट हो, चाहे वो न्यूट्रिशन हो, चाहे वो आपका वेस्ट हो, ठीक है, चाहे वो हार्मोन्स हो, चाहे वो फाइब्रिनोजिन हो, हिपैरिन हो, कुछ भी घूम रहा है, किसकी सहायता से घूम रहा है? ब्लड की सहायता से। कोई भी गैस बॉडी के अंदर घूम रही है, मतलब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड भी कौन घुमा रहा है? ब्लड। तो इसलिए ब्लड क्या है? फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। वो रुकता नहीं है कहीं, पूरे बॉडी में क्या करता रहता है? ट्रैवल, और बफर सिस्टम के रूप में काम करता है। अभी आगे बफर सिस्टम देखे हो? बुफे जिसको बोलते हैं, बुफे लगाए खा लेना जा करके। बुफे सिस्टम में क्या होता है? वेरी गुड, सब रखा रहता है। देखो बिल्कुल आप आसान भाषा में समझिएगा, इसको समझने से पहले एक बिल्कुल जनरल डायग्राम समझा देते हैं होता क्या है। बुफे सिस्टम देखा है आपने? बहुत बड़ा सिस्टम बना होता है, हर तरह के पकवान और व्यंजन होते हैं उसमें।
तुम क्या हो? नहीं पता तुमको तुम क्या हो। जिस दिन पता हो जाएगा उस दिन कैवल्य निर्वाण की प्राप्ति हो जाएगी, है ना? तो तुमको ये नहीं पता है तुम क्या हो, लेकिन तुम भूखे हो और भूख की तलाश में उस भोजन के चारों तरफ़ क्या करते हो? घूमते हो। बड़े गौर सुनना, उसकी तलाश में क्या करते हो? चारों तरफ़ घूमते हो। और जस्ट इमेजिन, यहाँ थोड़ा केस उल्टा होता है, यहाँ पर वो सारा आइटम लेकर के कौन घूम रहा है? ब्लड लेके घूम रहा है। किसके चारों तरफ़? सेल्स के चारों तरफ़। बेसिकली हम ये सोचेंगे कि ऑर्गन के चारों तरफ़ घूम रहा है, लेकिन ऑर्गन किससे मिलके बना हुआ है? सेल से। और हर सेल की अपनी अलग अलग रिक्वायरमेंट है। जैसे हर आदमी की भूख अलग अलग है। किसी इंसान को लगता है कि मेरा दो नान में नान में पेट भर जाएगा, किसी को लगता है कि नहीं वो पाँच रसगुल्ले तो घर भी घर भी घर भी लेके जाना है। होता है ना, पाँच रसगुल्ले नहीं खाएँगे तो कैसे बताएँगे? आइसक्रीम के साथ वो भी आइसक्रीम के ऊपर धर के सेल्फी भी खिंचवानी है। होता है ना? और कोई फ़ोटो खींच रहा होगा तुरंत प्लेट छिपा लेंगे, हमने तो कुछ लिया ही नहीं था। बात को समझिएगा यहाँ पर, ऐसा क्यों? हर सेल की रिक्वायरमेंट क्या है अपनी अलग अलग क्लियर है? हर सेल अपनी आवश्यकता के अनुसार ब्लड से उन सभी चीज़ों को क्या करता है? ले लेता है। बड़े गौर से देखो दूसरी चीज़, कहोगे सर एक्सक्रीशन कैसे लेता है? एक्सक्रीशन कैसे देता है? उसी बुफे सिस्टम में हम लोग ऐसा नहीं, प्लेट जो नई वाली प्लेट होती है कहाँ से उठाते हैं? जहाँ साफ़ सुथरी जगह होती है। लेकिन जब खाना खा लेते हो तो क्या उस प्लेट को वहीं रखते हो वापस? कहाँ रखते हो? उसके लिए एक दूसरा चैनल बना होता है। तो जब कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर क्या हो रहा है ये भी बताते हैं। उस दिन किसी ने मुझे बताया था यहाँ पर कि क्या होता है भाई, ईंधन का दहन होता है, समझना बात को। तो जैसे ही खाना खा लेते हो मतलब क्या बचा? वेस्ट। वेस्ट बचा ना, वेस्ट बचा। उस वेस्ट को एक दूसरे चैनल से निकाला जाता है, लेकिन रहता वो भी वहीं पर है, उसी पंडाल के अंदर नहीं रहता है, रहता है ना। आनंद आ रहा होगा, खुशी मिल रही होगी, लग रहा होगा सर जी खाने के बस आज कहीं पार्टी वार्टी करवा ही दीजिए, है ना। देखो बड़े गौर से, तंत्रिका तंत्र पढ़ लेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ है। भगवान ने तुम्हें नाक दी है, दी है, ऊँची रखना। क्या काम होता है भाई इसका? ये डायग्राम तुमने शायद कहीं पढ़ा हो, और ये तुमने अगर कहीं पढ़ा है तो दैट्स माई गारंटी कि वो फिर मेरा पढ़ाया हुआ स्टूडेंट होगा, कि तुमको वहीं पर मिलेगा। इसके अलावा ये तुमको फिर मिलेगा बहुत अच्छी जगह या बहुत अच्छे हायर एजुकेशन, मतलब कि जो नीट या उसकी तैयारी, मेडिकल साइंस की तैयारी कर रहे होते हैं। लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसको जब तक नहीं जानोगे तब तक तुम्हारे लिए ये सब्जेक्ट आसान नहीं होगा। ठीक है? नाक किस चीज़ के लिए भैया है? अच्छा, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं निकाल सकते हो तो फिर मुंह काहे के लिए?
तो जब ऐसा है तो भगवान ने तुमको ऐसी दो व्यवस्थाएं क्यों दे दी? आकस्मिक के लिए। देखो एक बात हमेशा याद रखना, कंपनी का मैन्युफैक्चरर कभी भी कंपनी के प्रोडक्ट के साथ तुमको कोई भी चीज़ फ्री में नहीं देता है या कोई भी चीज़ बेकार नहीं देता है कि नहीं ले जाओ, ये हमने हमारे पास एक्स्ट्रा थी हमने इसमें लगा दिया है, ऐसा नहीं है। उसका यूटिलाइजेशन है और प्रॉपर यूटिलाइजेशन है तभी वो कम उसके साथ दिया गया है। नाक का पर्पस होता है इनहेल करना और एक्सहेल करना, लेकिन हम कभी-कभी क्या करते हैं, मुंह से सांस लेना शुरू कर देते हैं अगर हमारा नोज ब्लॉक। दूसरी चीज़, ये वाला हिस्सा देखोगे कि यहीं से तुम्हारा हवा पहुंच जाएगा सीधे कहां पर, लंग्स में, और यहां से लोगे तो यहां से ये होता हुआ पतले रास्ते से होता हुआ फिर घूम के पहुंचेगा। क्यों? होता क्या है, एयर में बहुत सारे क्या होते हैं, पॉल्यूटेड पार्टिकल्स होते हैं, आपके नोज में हेयर्स होते हैं और नोज में क्या होता है, हल्का सा मॉइस्चर होता है। इन दोनों का काम होता है कि इन पार्टिकल्स को यहीं पर क्या कर देना, रोक लेना, जिसका एहसास आपको बहुत अच्छे से होगा। बचपन में कुछ लोग खेल भी खेले होंगे, है ना। देखो जेन्युइन चीज बता रहे हैं, इसमें कोई वो वाली बात नहीं। कोई अब साइंस पढ़ोगे यहाँ तो देखो तुम्हारी जिंदगी के बहुत सारे राज खुलेंगे कि बचपन में ऐसी शरारतें करे होगे। कुछ लोग होते हैं ना ऐसे यहाँ पे और फिर खोजते रहते हैं, ठीक। ये इसलिए बता रहा हूं ताकि इसको समझो कि नोज में क्या है, हेयर, और वो म्यूकस क्यों होता है या वो मॉइस्चर क्यों होता है, उसका पर्पज ये होता है। दूसरी चीज, आगे का जो रास्ता होता है बहुत पतला होता है, बहुत बारीक होता है, तो उसका काम क्या होता है कि आप जो हवा ले रहे होते हैं वो आपके बॉडी टेम्परेचर के बराबर हो सकता है, शायद ना हो, या ज़्यादा हो या कम हो। तो ऐसे कंडीशन में अगर बहुत ज़्यादा गर्म एयर कहाँ पहुंच गई, लंग्स को पहुंच गई, तो लंग्स के टिश्यू को नुकसान करेगी, या बहुत ज़्यादा ठंडी एयर पहुंच जाए तो भी वो उसको क्या करेगी, नुकसान करेगी। तो वो इस रास्ते से होते हुए जाती है ताकि वो अपने टेम्परेचर को बॉडी टेम्परेचर से क्या कर सके, मैच कर सके। बात समझ में आई कि नहीं आई? इसीलिए जो धावक होते हैं, दौड़ते हैं, उनको क्या बोला जाता है, नाक से सांस लो, ठीक है। और जब वो धीरे धीरे प्रैक्टिस में आता है फिर उनको नाक से ही होता है, फिर वो मुंह जल्दी खोल के। और हम लोग क्या होते हैं, जहाँ दस कदम सीढ़ी चढ़नी उतरनी होती है तो हम ही आते हैं यहाँ पर कुछ देर तो बैठ करके सांस नॉर्मल कर रहे होते हैं कि भाई अब नॉर्मल हो जाए, ठीक है। दूसरी चीज़, ये कहाँ पहुंचेगा भाई, लंग्स पे। कहाँ पहुंचेगा? बिल्कुल साइंस पढ़ रहे हो और बड़े गौर सुनना, कुछ नाम आएंगे उन नाम को यहीं से दिमाग में बैठा लेना। लंग्स में एक पार्ट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एल्वोलाई। क्या बोलते हैं?
अभी लंग्स का चित्र देखोगे तो उसमें बहुत सारे छोटे छोटे अंगूर जैसे फल बने हुए होते हैं। अब वो ऐसे तुम्हें याद ही हो पाएगा। काम क्या होता है उनका? जैसे ही अंदर हवा आती है तो वो उनके अंदर हवा भर जाती है और उसके चारों तरफ बहुत सारी पतली पतली आर्टरी, अभी अभी नाम नहीं बताएंगे, पल्मोनरी वीन्स और पल्मोनरी आर्टरीज, ये दो नाम पढ़ोगे, उसमें ये क्या होती है, लिपटी हुई होती है। ये क्या करती हैं, उसके पास जो CO2 होता है वो CO2 इसको देता है, ये अपनी ऑक्सीजन कहाँ देता है, ब्लड में दे देता है। और वैसे ही जैसे ही ऑक्सीजन क्या हो जाएगी, ब्लड में क्या हो जाती है, डिसॉल्व। ऑक्सीजन क्या होती है, ब्लड में डिसॉल्व, और तुरंत कहाँ भेज दी जाती है, किसके पास, हार्ट के पास। अभी पान का पत्ता बनवा रहे हैं, बाद में इसको चेंज करेंगे, ठीक है ना। और फिर बताएंगे कि धक धक किसका दिल धड़कता है, केवल माधुरी दीक्षित का। आपका जो हृदय है वो कैसे धड़केगा, लब डब, ठीक है ना, धक धक नहीं धड़कता है। तो ये ऑक्सीजन कहाँ पहुंचेगा, आपके हार्ट के पास। हार्ट क्या है, heart is a pumping organ. कैसा ऑर्गन है, पंप करेगा। तो ये क्या करेगा, पूरे ब्लड को बॉडी में क्या कर देगा, पंप कर देगा। ये पंप कर दिया, इसके पंप करने से क्या होगा, ये ब्लड पूरे बॉडी में क्या लेकर के, ऑक्सीजन लेकर के, क्या लेकर के, ऑक्सीजन। ये तो ऑक्सीजन हमने दिखाया है, लेकिन जब डाइजेस्टिव सिस्टम में खाना पचा होगा तो वहां से क्या ले लेगा, न्यूट्रिशन। वहां से क्या ले लेगा, न्यूट्रिशन। फिर हमारे बॉडी के अंदर अलग अलग ग्लैंड्स हैं, यहां से ग्लैंड शुरू होएगी, pituitary gland, thyroid gland, parathyroid gland. Thyroid और पैराथायराइड दिमाग में अभी से बैठा लो, कौन होती है, जेठानी और देवरानी। बस अगर उसने बर्तन साफ किए तो दूसरा वाला क्या करेगा, बर्तन फिर से गंदे करके रखेगा। इनके बीच का रिलेशन, एक हार्मोन आएगा, एक पैराथॉर्मोन होता है और एक थायराइड से हार्मोन निकलता है, जो दोनों एक दूसरे का ठीक उल्टा काम करते हैं। अभी आगे पढ़ोगे। थाइमस, पेनक्रियाज, पेनक्रियाज सुना है ना, pancreas also gland, digestive system में पढ़ा होगा, है ना। पेनक्रियाज क्या है, एक ग्लैंड है। एड्रेनलिन, सॉरी नहीं, क्या बोलते हैं उसको, एड्रिनल ग्लैंड, एड्रिनल ग्लैंड, पित्ताशय नहीं, एड्रिनल ग्लैंड, ठीक, ये भी ग्लैंड है जो किडनी के ऊपर पाई जाती है, एड्रिनल ग्लैंड। इसके अलावा प्लेसेंटा, जो उस बच्चे को जो गर्भ में पल रहा होता है क्या प्रोवाइड कराता है, न्यूट्रिशन, और उसके लिए जो एसेंशियल रिक्वायरमेंट चीज़ें होती है माँ से।
ये सभी क्या है? हमारे ग्लैंड्स हैं। अभी ग्लैंड के टॉपिक को जो पढ़ेंगे तो एक्सप्लेन एक्सप्लेन करेंगे। तो ब्लड के पास क्या है? ऑक्सीजन भी है। ब्लड के पास क्या हो गया? डाइजेस्टिव सिस्टम से क्या आ गया? न्यूट्रिशन भी आ गया। ब्लड के पास ग्लैंड से क्या आ गया? हार्मोन भी आ गया। आया या नहीं आया? और ये सभी क्या हो रहा है? ट्रैवल करना शुरू किया। इसने पंप किया तो क्या हो रहा है? ट्रैवल। ट्रैवल होगा तो सब कहाँ पहुंचेगा? वही वाली बात कि यहाँ खाना लेकर के बहुत सारे लोग घूम रहे हैं। किसके पास? तुम लोगों के पास। कि सर ये खाएँगे, सर ये खाएँगे, सर ये खाएँगे। नहीं, जब से जाओ शुरुआत में दूल्हा दुल्हन बैठे होते हैं तो कुछ लोग आते हैं। ऐसी शादी में नहीं गए हो क्या आज तक? गए हो गए आते सब कुछ लेकर के आएँगे। पेप्सी भी लेकर के आएँगे और कॉफ़ी भी लेकर के आएँगे। अब तुम्हारी मर्ज़ी कि तुम पेप्सी कॉफ़ी दोनों एक साथ उठाते हो कि कुछ कुछ देर का अंतराल करके उठाते हो। तुम अपने आप को कैसा डिकोड किए हो? यहाँ पर ये अंत में कहाँ पहुंचेगा? सेल के पास। कहाँ पहुंचेगा? सेल के पास। अब सेल क्या करेगा? हाँ जो रिक्वायरमेंट है वो ले लेगा। तो वो रिक्वायरमेंट अकॉर्डिंग टू द उसकी नीड। लेकिन हर सेल के पास एक सबसे एसेंशियल काम होता है। पहला, उसको ऑक्सीजन चाहिए। क्यों चाहिए? हम लोग पढ़ते हैं ब्लड का काम होता है पूरे बॉडी में ऑक्सीजन की सप्लाई को बनाए रखना। तो बॉडी को या ऑक्सीजन चाहिए क्यों होती है? आपको ऑक्सीजन क्यों चाहिए? आप सांस क्यों ले रहे हैं? वेरी गुड ये एनर्जी कैसे मिलती है आपको? वेरी गुड बेसिकली क्या होता है तो केवल ऑक्सीजन से नहीं मिलेगा। ब्लड के पास क्या है? ईंधन भी है, यानी ग्लूकोज भी है। आपके न्यूट्रिशन सिस्टम में से उसने क्या ले रखा है? ग्लूकोज भी अपने पास रख रखा है। उसके पास क्या आ गया? ग्लूकोज। और क्या आ गया? ऑक्सीजन। इस दुनिया में किसी को जलाने के लिए और किसी के जलने के लिए क्या चीज़ होनी चाहिए? ऑक्सीजन। बात समझ में आई ना? किसी को जलाना हो और किसी को जलना हो, दोनों के लिए क्या रिक्वायरमेंट है? ऑक्सीजन। बाकी सब व्यवस्था हो जाती है। बिना ऑक्सीजन के आग नहीं लग सकती है। अगर मेरी बात पे ऐसा विश्वास आपको ना हो तो उसका बचपन में किया गया प्रयोग है, दिवाली हर साल आती, मोमबत्तियाँ रखी होंगी, मोमबत्ती रखी, इसके ऊपर कांच की एक गिलास रख दो, आग बुझ जाएगी। यानी कि बिना इस ऑक्सीजन के आप इस ग्लूकोज को क्या नहीं कर पाएँगे, कंबशन नहीं कर पाएँगे। और जब जैसे इसका क्या करेंगे, कंबशन करेंगे, जैसे इसको क्या करेंगे, जलाएँगे, वैसे ही क्या जनरेट होगी, एनर्जी। किस रूप में? एटीपी के रूप में। और हमेशा एक वेस्ट भी निकलता है, वही वाली प्लेट जो तुमने खा करके अब सरका दी है। या और आसान भाषा में, बाइक देखिए, बाइक नीचे खड़ी होगी, देख लेना जा करके, उसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, पूरा यही सिस्टम उसके अंदर है, पूरा यही सिस्टम है, इस सिस्टम में पूरी दुनिया चल रही है। तुम एग्जाम्पल खोजो, तुम नाम बताओ, मैं एग्जाम्पल दे दूँगा, उसके अंदर ये सिस्टम होगा।
बाइक पे फ्यूल पड़ता है, फ्यूल क्या हो गया? ग्लूकोज, आया ना। दूसरा, अगर तुमने कभी बाइक की सर्विसिंग कराई होगी तो बाइक में एक एयर फिल्टर डाला जाता है। क्यों? ताकि छनी हुई हवा अंदर आ सके, और वो छनी हुई हवा कहाँ पहुंचे? कंबशन चैम्बर में। और जैसे ही वहां पर क्या होता है, स्पार्क प्लग, किक मारते हो तो क्या चलता है? स्पार्क प्लग। तुरंत क्या होगा? फ्यूल क्या होता है? बर्न होता है। और फ्यूल बर्न होता है तो इंजन को क्या मिलती है? पावर या एनर्जी। तब आपकी इंजन या आपकी बाइक क्या बढ़ती है? आगे, with the help of energy. लेकिन उसमें कुछ वेस्ट गैसेस होती हैं जिनको निकालने के लिए क्या बना होता है? साइलेंसर, CO2। अब ये CO2 ऐसे नहीं निकलेगा, इस CO2 को निकालने के लिए हमारे पास एक दूसरी पाइप आएगी जो फिर से ब्लड में से किसको, CO2 को ब्लड में क्या करेगा? डिसॉल्व करेगा। और ये CO2 कहाँ जाएगी? फिर से लंग्स के पास, फिर कहाँ पहुंचेगी ये? नोज के पास, और ये कहाँ हो जाएगी? बाहर। ये डायग्राम पहली बार देख रहे होगे। अब बड़े गौर से देखो, यहीं पे तुमको मैं वो दिखाता हूँ, ऑर्गन या ऑर्गन स्ट्रक्चर दिखाता हूँ, ऑर्गन सिस्टम दिखाता हूँ कैसे। इतना हिस्सा ये कहलाता है एक्सटर्नल रेस्पिरेटरी सिस्टम, बाह्य श्वसन तंत्र। ठीक है, जो कोशिका के अंदर चल रहा है उसको हम लोग पढ़ते हैं कोशिकीय श्वसन तंत्र। तो जब श्वसन तंत्र पढ़ोगे उसमें दो हिस्से पढ़े जाते हैं, बाह्य श्वसन तंत्र और अंतः श्वसन तंत्र। एक्स, अ, क्या बोलते हैं, external respiratory system and internal और cellular respiratory system. Is that clear और नॉट? ठीक है, दूसरा हिस्सा देखो, यहां से लेकर के ये वाला हिस्सा, इसको हम लोग बोलते हैं ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम। क्या बोलते हैं? Blood circulatory system. कहीं ना कहीं से इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम भी आगे जुड़ता होगा, क्योंकि ब्लड को क्या मिल चाहिए? न्यूट्रिशन चाहिए, फिर ग्लैंड चाहिए, तो सभी आपस में क्या है? इंटरकनेक्टेड हैं। लेकिन हाँ, कुछ ऑर्गन उसी काम को ही कर रहे हैं। जैसे हार्ट का काम केवल क्या होता है? ब्लड की सप्लाई को बनाए रखना। नोज और लंग्स का काम क्या होता है? बाहर से ऑक्सीजन और CO2 को बाहर निकालना। और सेल का काम क्या होता है? उस ऑक्सीजन और ग्लूकोज से बॉडी के लिए क्या प्रोड्यूस कर देना? एनर्जी प्रोड्यूस करना। बात समझ में आई या नहीं है? आसान है, है? नहीं है? अरे पूरी साइंस आसान है। यहां तक क्या होता है, मैं पढ़ा रहा हूं ना, मुझे पता है आसान कैसे किया जाता है। अभी तीन दिन पढ़ के जाओगे आधे डॉक्टर हो चुके होगे, और तुमको मैं जनरल मेडिसिन्स के नाम रटवा चुका हूँ।
तुम्हें डॉक्टर नहीं बनाना है मेरा उद्देश्य। मेरा उद्देश्य ये है कि तुमको देखो ऐसा तुम पता है कब सीखोगे? जब तुम पे खतरा आएगा। किस चीज़ का खतरा? बीमारियों का खतरा। आपको कोई भी ऑर्गन सिस्टम समझना है ना, आप उसकी बीमारियाँ पहले जान लो, आपके लिए वो ऑर्गन सिस्टम समझने में आसानी हो जाएगी। क्योंकि उस बीमारी का क्या होता है, अपना एक रूट कॉज होता है। एक बचपन में एक पहेली आया करती थी, इसमें रास्ता खोजो, दो रास्ते होते थे उसके हमेशा। पहला, ऊपर से चलो भटकते रहो। दूसरा, जहाँ डेस्टिनेशन है ना वहाँ से उल्टा चलना शुरू करो, बहुत जल्दी आंसर मिल जाएगा। तो मेरा रास्ता वही वाला है, ये आसान करना है तो वही रास्ता आसान है। क्लियर यहाँ तक बना लिए? अब नोट हो गया। तंत्रिका तंत्र में लिखना शुरू कीजिएगा। पहला पॉइंट लिखिएगा, the functional and the basic unit of nervous system known as neurons. The functional and basic unit of nervous system known as neurons. Hmm? The functional and basic unit of nervous system known as neurons. The functional and basic unit of nervous system known as neurons. तंत्रिका तंत्र की कार्यात्मक इकाई, तंत्रिका तंत्र की कार्यात्मक इकाई न्यूरॉन कहलाती है।
देखिएगा, the nervous system, nervous system coordinate, coordinate, nervous system coordinate comma transmitting signals, transmitting signals, transmitting signals comma from नहीं, transmitting signal from sensory, from sensory information, transmitting signals, uh, transmitting signals of sensory information, sensory information from, from brain to, from brain to body, from brain, uh, from brain to other parts of body and vice versa, from brain to other parts of body and vice versa. Clear है? ठीक है, हिंदी में लिख लीजिएगा। मानव शरीर के सभी अंगों के मध्य, मानव शरीर के सभी अंगों के मध्य समन्वय, सामंजस्य एवं, एवं तंत्रिकीय सूचनाओं का आदान प्रदान करना, तंत्रिकीय सूचनाओं का आदान प्रदान करना तंत्रिका तंत्र कहलाता है। यह तंत्रिकीय सूचनाएँ, यह तंत्रिकीय सूचनाएँ, यह तंत्रिकीय सूचनाएँ मस्तिष्क से शरीर के अन्य अंगों एवं शरीर के अन्य अंगों से मस्तिष्क की ओर, मस्तिष्क से शरीर के अन्य अंगों एवं शरीर के अन्य अंगों से मस्तिष्क की ओर हो सकती है। कहीं किसी लाइन में कोई दिक्कत हो तो पूछ लो।
है कहीं कोई दिक्कत? हाँ। शरीर के मस्तिष्क से शरीर के अन्य अंगों एवं शरीर के अंगों से मस्तिष्क की ओर हो सकती है। इस लाइन में कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछ लो। क्लियर है? What is the meaning of nervous system, define nervous system, तो आप डिफाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट हेडिंग डालिएगा, तंत्रिका तंत्र के प्रकार। तंत्रिका तंत्र के प्रकार, टाइप ऑफ नर्वस सिस्टम। न्यूरॉन्स को बिल्कुल लास्ट में पढ़ेंगे, जो न्यूरॉन्स वाला पार्ट है उसको हम लोग बिल्कुल लास्ट में पढ़ेंगे, तो शुरू में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि तुम फिर हो जाओगे बोर। उसको फिर जब तुम्हारा इंटरेस्ट क्रिएट हो जाएगा ना, तो फिर तुम उसको अपने आप पढ़ ही डालोगे, खुद ब खुद पढ़ डालोगे, किसको भी अब जान ही लेते हैं। टाइप ऑफ नर्वस सिस्टम कितने प्रकार के होते हैं भाई? तीन प्रकार के होते हैं। एक को बोलते हैं सीएनएस, फिर एक को बोलते हैं PNS, and the last one is known as ANS. Hindi में सेंट्रल नर्वस सिस्टम या केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। पीएनएस को बोलते हैं पेरिफेरल नर्वस सिस्टम या हिंदी में परिधीय तंत्रिका तंत्र। इसको बोलते हैं ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम यानी कि स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। पहले तो ये नाम तुमको याद नहीं होंगे, कोई बात नहीं, परेशान ना होना, वो अपने आप अभी याद करवा देंगे। तुमको लग रहा है ये तीनों हैं कहाँ, ठीक है ना, ये तीनों हैं कहाँ? हाँ चलिए नोट हो गया। Autonomous nervous system, peripheral nervous, autonomous, autonomous universities होती है ना, क्या खास बात होती है यूनिवर्सिटी की?
वाह, क्या बात। उसी यूनिवर्सिटी से पढ़ तो नहीं रहे हो? हैं? तुम पढ़ रहे हो? तो तुमको तो ऑटोनोमस अपने आप समझ में आ जाएगा। और तुम उसको बॉडी के अंदर खोज भी लोगे। तुम्हें केवल पता है इन्हें खोजना है शरीर में, फिर तुमको अपने आप याद रहेगा। Peripheral nervous system, peripheral nervous system. आगे बढ़े। अरे मैं तुमको पूरा ब्रेन यहाँ बना करके समझाऊँगा, याद करवा दूँगा, जाने से पहले याद करवा दूँगा, ठीक है? पूरा ब्रेन आपको याद होगा। देखो भाई, बस जैसे जैसे मैं बनाता हूँ वैसे वैसे पढ़ते जाना, स्किप मत मारना कहीं पर, अपना दिमाग मत लगाने लगना, मेरे दिमाग से चलना। मैंने कहा ना बस धृतराष्ट्र बन के बैठो। देखो भाई, वो देखे हो खेत में जो होता है, क्या बोलते हैं उसको, जो डराने के लिए बनाया जाता है, जो भी बोलते हो अंग्रेजी में मुझे नहीं पता। कौवा नहीं, उससे इंसान भी भाग जाते हैं। क्या बोलते हैं? जो भी बोलते हैं मुझे नहीं पता। कुछ ज़्यादा जो है सर इसका बड़ा हो गया। चलो एक पैर छोटा एक पैर बड़ा चल जाएगा, मेंटेन कर लो। हाँ भाई देखो बड़े गौर से, इसके पास कुछ इस तरह की एक संरचना होगी। ऐसा होता है ना मस्तिष्क? नहीं होता ऐसा? होता है? आप सभी के पास है? है? कितना वजन होता है मस्तिष्क का? सामान्य औसत वजन कितना होता है? अपने अपने वेट बता दो भाई। हाँ बताओ, अपने हिसाब से बताओ तुम्हारे ब्रेन का क्या वेट होगा? तेरह सौ ग्राम। नहीं नहीं, वो सीसी में क्यूबिक सेंटीमीटर उसका आयतन होता है, वो आयतन होता है। हाँ भाई, इक्कीस ग्राम। इक्कीस ग्राम एक काम करना, आज जाकर के पंसारी के यहाँ नपवा के देखना कितना होता है।
डेटा कम्युनिकेशन बंद हो जाएगा। अभी गूगल ना मारो भाई। चलो, आप लोग अपने अपने हिसाब से बता रहे हैं, आपको बता दे रहे हैं, लगभग डेढ़ किलोग्राम के आसपास आपके मस्तिष्क का वजन होता है। हाँ वो आप करीब थे, एग्जैक्ट नहीं थे, लेकिन ये माना जाता है कि डेढ़ जो डेढ़ किलोग्राम होता है, ये एक एवरेज आइडियल वेट मानते हैं, ये बॉडी वेट का दो परसेंट होता है। जो भी आपके शरीर का भार होगा उसका लगभग दो परसेंट आपके ब्रेन का क्या होता है, वेट होता है। और तुम्हारे शरीर का भार भैया सौ किलो है, तुम्हारे ब्रेन का भार दो किलो होगा। ये माना जाता है कि two percent of body weight either in ideal condition it is one point five K G और फिफ्टीन हंड्रेड ग्राम। लेकिन इतना वजन ही आपको आपका सिर लगता है कि यहाँ एक किलो का पत्थर पड़ा हुआ है, डेढ़ किलो का। सिर भारी हो जाता है वो तो तुमको चिंता और तनाव होता है इसलिए हो जाता है कि बहुत देर से मैसेज का रिप्लाई नहीं आया है, क्या होगा जीवन में अब। लेकिन समझने की बात है। अब आ जाओ वापस, बस बस बस, कंट्रोल योर इमोशंस। चलिए, लेकिन ऐसा आपको लगता इसलिए नहीं है क्योंकि आपका मस्तिष्क एक फ्लूइड के अंदर रहता है। अब एक काम करना, इसको समझ में इसे कम आ रहा हो, एक ईंट उठाना, मारना नहीं है, हाथ पे लेना उसको और फिर उसको बाल्टी के अंदर डाल करके भरी हुई बाल्टी में फिर उठाना, तो पानी के अंदर उसका वजन आपको थोड़ा सा कम प्रतीत होगा। क्लियर है? ये पॉइंट याद रखिएगा। खैर, ये संरचना आपने देखी है, सभी लोगों ने देखी है, ऐसा होता है और ऐसा आप मानते हैं कि आपको भगवान ने एक दिमाग दिया है। दूसरा कहोगे सर जी ये क्या बना दिए आप, कुछ ऐसे रीढ़ की हड्डी जैसे संरचना जिसको पता ना हो रीढ़ की हड्डी क्या होती है, ऐसे यहाँ पर हाथ फिराओ और तुमको समझ में आएगा यहीं से शुरू होता है और आपके बिल्कुल बैक में पीछे तक जाएगा। हाँ या ना? है। ये दोनों पार्ट कहलाते हैं सीएनएस के। This is the core part of CNS, central nervous system के ये दोनों क्या है, हिस्से हैं। तो हम जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम पढ़ते हैं उसमें क्या पढ़ेंगे आप? ब्रेन और spine, central nervous system. Spine मतलब रीढ़ की हड्डी, हाँ या ना? याद रहेगा। अब तुम्हारे मन में आएगा सर पेरिफेरल क्या होता है, है ना? अब उससे परिचय कराइए। उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, कुछ नहीं करना है, ब्लेड लेना और हाथ काटने का प्रयास करना शुरू करना। प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, प्रोवोक नहीं कर रहा हूँ, बता रहा हूँ पीएनएस समझने के लिए। बचपन तुमने बहुत किया होगा, कुछ लोग बचपन में यहाँ पर ऐसे कट लगाते थे और कभी-कभी गलती से ब्लेड ज़्यादा गहरा चला जाता था और उसके बाद फिर हम ऐसे इसको पकड़ करके बैठे रहते थे।
बताएँगे तो और पिटेंगे कि हम नाम लिख रहे थे। होता क्या है यहाँ पर? होता ये है कि आपके शरीर के सभी दूर के अंगों से, भाई सिंपल सी चीज़ है, यहाँ से जो सूचना यहाँ तक जा रही है, किसके थ्रू जा रही होगी? कोई ना कोई नर्वस सिस्टम यहाँ से लेके यहाँ तक होगा ना। हमेशा याद रखना, पहले वो नर्वस सिस्टम, ये इसके हाथ है, इसने यहाँ पर कट किया, यानी जो भी नर्व्स ऐसे जा रही होगी पहले किसको सूचना पहुंचाएगी? स्पाइन को। किसको पहुंचाएगी पहले? स्पाइन को। फिर ये स्पाइन क्या करेगा? ये सूचना यहाँ से किसको पहुंचाएगा? ब्रेन को। बात समझ में आई कि नहीं आई? स्पाइन तो किसमें आ गया था? सीएनएस में। तो इस तरह की जो आपकी सूचनाएँ देने वाली तंत्रिकाएँ होती हैं जो आपके स्पाइन से आके कनेक्ट होती हैं, ये क्या कहलाती हैं? Peripheral nervous system. इसके पहले कभी ऐसा डायग्राम देखे थे? समझ में आ रहा है ना? देखो मैंने कहा ना कि मैं तुमको हो सकता है अभी तो फिजिक्स फिजिक्स जिस दिन पढ़ाऊँगा तुमको हो सकेगा लगेगा सर जी शक्तिमान बने घूम रहे हैं। वेरी गुड, मुझे यही समझाना ही था। इसके बाद आपने मेरा पॉइंट अगला पकड़ लिया, मतलब आप समझ गए कि अब आप मतलब मेरे बताए हुए रास्ते पे चलना शुरू कर चुके हैं, अब आप पूरी तरह से धृतराष्ट्र हो चुके हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अगर कभी किसी का जो जिनका सिजेरियन डिलीवरी होती है, कभी आप उसमें उनसे पूछो वो बताएँगे कि उनके स्पाइन में इंजेक्शन लगता है। बेसिकली क्या करता है कि वो उस नर्वस सिस्टम के हिस्से को ब्लॉक करता है जो वहाँ से पेन लेकर के अब आगे बढ़ेगा। नहीं तो यार किसी का पेट फाड़ रहे हो, किसी का दिल चीरे दे रहे हो, और बड़े प्यार से वो लेटा है आराम से कि हाँ भाई, कितना फेथ है उसको तुम्हारे ऊपर, है ना, तुम्हारे मतलब डॉक्टर के ऊपर कितने फेथ के साथ वो लेटा हुआ है कि ये सर्जन जो है मुझे काटेगा, चीरेगा, कुछ निकालेगा, कुछ अंदर फिट करेगा और फिर से हमको बैठा देगा। उसको हम लोग बोलते हैं एनेस्थीसिया। जो एनेस्थीसिया के इंजेक्शन्स होते हैं वो जब दिए जाते हैं यहाँ पर कि सपोज करो, देखो ऐसा है, मैं समझाता हूँ आपको, तुम्हारे यहाँ पर कोई ऑपरेशन होना है, दो रास्ते हैं, एक सिंपल था, बचपन में कभी टाँका वाँका लगा है किसी के? जिसके लगा वो हाथ खड़ा करो, वो बड़ा अच्छे से बताएगा कहाँ लगा आपके सर, यहाँ पे लगा, वेरी गुड। तो जब टाँका लग सिला जा रहा होगा तो उसके पहले वहाँ पर कोई स्प्रे किया गया होगा जिससे आपको दर्द का एहसास ना हो, उसको बोलते हैं लोकल एनेस्थीसिया। क्या बोलते हैं? ऐसे नहीं कोई बोरा थोड़ी सिल रहे हैं, चमड़ी सिली जा रही है, ऊपर की लेयर सिली जा रही है। और कोई ऐसा यहाँ पर बैठा है? हाँ, हाथ पैर कहाँ तोड़वाए थे? पैर में। तो वहाँ पे जब टाँके लगेंगे वहाँ पे लोकल एनेस्थीसिया स्प्रे किया गया होगा। वो क्या करता है कि उस पर्टिकुलर एरिया को क्या कर देता है, सेंसेशन वहाँ की क्या, क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा।
जाइलोकेन, वेरी गुड। ये मैं बताता इसके बाद कि लोकल एनेस्थीसिया के रूप में हम लोग जाइलोकेन या इस तरह के जैसे हम लोग पहले यूज करते थे क्लोरोफॉर्म, उससे तो आदमी बेहोश हो जाया करता था। फिर नाइट्रस ऑक्साइड भी यूज़ करी जाती है, जिसको हम लोग लाफिंग गैस बोलते हैं। लेकिन सामान्य तौर पे जितने भी आप देखोगे जो पेन किलर या वाले स्प्रे आते हैं जो आपके दर्द को कुछ देर के लिए बंद कर देते हैं, उसमें ज़्यादातर एनेस्थीसिया के रूप में या लोकल एनेस्थीसिया के रूप में जाइलोकेन का इस्तेमाल किया जाता है। क्लियर है? तो ये हिस्सा आपको यहाँ पे ऑपरेट, किडनी का ऑपरेशन करना है, यानी यहाँ या हार्ट का ऑपरेशन करना है, उस नर्व को ब्लॉक कर दिया जो वहाँ पेन लेके जा रहा है। तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या होता है, बहुत दूर दूर से आपकी सूचनाओं को लेकर के आता है। बात समझ में आई कि नहीं आई? आ गया पेरिफेरल। अब तीसरा क्या बचा? ऑटोनोमस। ऑटोनोमस का मतलब राजा, लेकिन राजा के ऊपर हमेशा एक राजा रहता है। ऑटोनोमस यूनिवर्सिटीज होती हैं, नाम बताओ, अरे कॉलेज का नाम बताओ। अच्छा जो भी है मुझे नहीं पता। नूतन अगर ऑटोनोमस में है, लेकिन नूतन के ऊपर सरकार के या यूजीसी की गाइडलाइन चलेगी, स्टेट यूनिवर्सिटीज की नहीं चलेगी, लेकिन यूजीसी की गाइडलाइन चलेगी, क्योंकि यूजीसी हायर एजुकेशन की सबसे सुप्रीम अथॉरिटी है जो इस चीज़ को प्रमोट करता है कि कैसे यूनिवर्सिटीज चलाई जाएंगी। स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में क्या होता है, एग्जाम कंडक्ट होगा, सारी कॉपियां अलग अलग जगह जाएंगी, चेक होंगी। ऑटोनोमस में क्या होगा, हम एग्जाम करवाएंगे, हम ही तुम्हारी कॉपियां लिखेंगे, हम ही तुमको नंबर देंगे। क्लियर है? तो ऑटोनोमस पर सारा कंट्रोल होता है, लेकिन उन सभी का प्रोसीजर कौन डिसाइड करेगा ऊपर से यूजीसी। तो ऑटोनोमस का मतलब ये नहीं होता कि वो कुछ भी करेंगे, लेकिन हाँ वो ऑटोनोमस रहेंगे। जैसे हार्ट, लंग्स, यहां पर कैसा सिस्टम चलता होगा, ऑटोनोमस। हार्ट कभी अपना खुद बंद नहीं कर देगा कि नहीं आज मेरा मन नहीं काम करने का, कल देखेंगे ना। लंग्स रेस्पिरेटरी सिस्टम कंटिन्यू बनाए रखने, कंटिन्यू क्या होता है, चलता रहता है। हवा आएगी सीओ टू बाहर जाएगी, हवा आएगी सीओ टू बाहर जाएगी। क्लियर है? तो ये क्या होते हैं, ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम होते हैं। डायग्राम को बना लीजिएगा, फिर आगे बढ़ते हैं। मजा आ रहा है? बना भी लिए, बहुत सुंदर। फोटो खींच रहे हो? वो उसमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, खींच लो। अच्छा, spine, S P I N E, spinal cord बोला जाता है। जी हाँ मैम, बैकबोन भी बोलते हैं।
ये क्लास जिसने आज मिस किया उसका बहुत नुकसान हो गया है, क्योंकि आप इस चीज़ को हो सकता है कि जब दोबारा पढ़ने आए तो मैं ये फिर से ना पढ़ाऊँ, हो सकता है मैं इस तरह से ना पढ़ाऊँ, हो सकता है कि इससे बहुत अच्छा पढ़ा दूँ। ये भी है, मेरे साथ ऐसा नहीं कि मेरा पैरामीटर सेट है, वो लेवल रहता है कि मुझको बच्चे को यहाँ तक समझा देना है कि उसको फिर इसकी आवश्यकता ना पड़े कि सर जी अभी फिर से बता दीजिए या सर जी जो है अभी कुछ कम समझ में आ रहा है। आप उसको फील कर लें एक बार। हाँ, हार्ट, हार्ट हुआ, लंग्स हुआ, सब एनस में आते हैं, उसको आप फील कर लें, इमेजिन कर लें। <coughs> जब आपको अभी पढ़ाएंगे ना किडनी, पहले आपको आपके घर ले चलेंगे आरओ, किसके कितने लोगों के घर में आरओ लगा हुआ है, पहले आपको आपका आरओ बताएंगे, आरओ कैसे काम करता है। जब तक आप आरओ नहीं समझेंगे तब तक आप किडनी समझ ही नहीं पाएंगे। चलिए आगे बढ़े, हेडिंग डालिएगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम या तंत्रिका तंत्र, अ, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। सेंट्रल नर्वस सिस्टम या केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। पहला पॉइंट लिखिएगा, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र शरीर का नियंत्रण व निर्देश केंद्र होता है। लीजिएगा, central nervous system is a control and command centre of the body. Central nervous system is the control and command centre of the body. केंद्रीय तंत्रिका तंत्र क्या होता है? शरीर का नियंत्रण, क्या है लाइन बोल दो। इसके मुख्यतः दो भाग होते हैं, इसके मुख्यतः दो भाग होते हैं। नंबर एक मस्तिष्क और नंबर दो स्पाइन।
लिखिएगा, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र शरीर के सीपीयू की भांति व्यवहार करता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र शरीर के सीपीयू के भांति व्यवहार करता है। चलो देखो, पहले मैं एक डायग्राम बना रहा हूं, इस डायग्राम से समझेंगे। पहले ब्रेन पढ़ा दें कि पहले तुमको ब्रेन तक पहुंचाएं, ये बताओ। पहले ब्रेन तक पहुंचा दें, हैं? ठीक है। तुमको अगर तुम्हारे दिमाग को तक पहुंचना है, सबसे पहले क्या करोगे? बाल मुड़वाओगे, है ना? फिर क्या करोगे? हथौड़ी लोगे और उसको खोलना शुरू करोगे, हाँ या ना? यानी कि आपका ब्रेन एक कवर में बंद है। किसमें बंद है? ब्रेन एक कवर में बंद है। उस कवर का नाम क्या है? बस तुमको यही जानना है। वेरी गुड, इसको स्कल बोलते हैं, लेकिन टेक्निकल लैंग्वेज को बोलता है, बोला जाता है क्रेनियम कवर। क्या बोलते हैं? क्रेनियम कवर। आपका मस्तिष्क किसमें बंद है? क्रेनियम नामक एक संरचना में बंद है, या क्रेनियम नामक एक कवर में बंद है, जिसको हम लोग आसान भाषा में क्या बोल देते हैं? ऊपर स्कल बोल देते हैं। स्कल का पूरा हिस्सा आता है, उसको स्कल बोला जाता है, ठीक है ना? उसका अपर पार्ट होता है, उसको क्या बोलते हैं? क्रेनियम। लेकिन यहाँ तक सीधे नहीं पहुंचोगे, यहाँ तक पहुंचने के लिए यानी ब्रेन तक पहुंचने के लिए तुमको फिर से तीन लेयर को क्रॉस करना पड़ेगा। कितनी लेयर? तीन लेयर। तीन लेयर से पहले एक चीज हमेशा याद रखना, बॉडी के अंदर जितने ऑर्गन होते हैं ज़्यादातर सभी ऑर्गन पे एक मेम्ब्रेन पाई जाती है, जिनके अपने अलग-अलग नाम हो सकते हैं। हार्ट पढ़ोगे तो हार्ट पे होता है पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन, किडनी पढ़ोगे तो किडनी पे भी एक मेम्ब्रेन होती है, लंग्स पढ़ोगे लंग्स पे भी एक मेम्ब्रेन होती है। इसी प्रकार से ब्रेन है तो ब्रेन पे भी क्या होगी? एक मेम्ब्रेन होगी। मेम्ब्रेन का मतलब क्या होता है? हिंदी में मत बोल देना झिल्ली, हाँ नहीं, वेरी गुड। क्या काम होता है भाई इसका? बोलो बोलो, बिल्कुल सही बोल रहे हो, बोलो। किस चीज से? प्रोटेक्शन के अलावा और बताओ, प्रोटेक्शन के अलावा।
हाँ अर्धपारगम्य झिल्ली होती है, very good. Semi permeable membrane. Semi permeable का मतलब क्या होता है? हाँ वेरी गुड। समझ में अगर कम आए तो किशमिश कभी खाए हो? किशमिश पानी में छोड़ दो। परासरण और विसरण याद आया ना? तो बेसिकली क्या होता है कि जो रिक्वायर्ड अमाउंट या जो रिक्वायर्ड चीज़ें होती हैं, जिसकी भी हमको नीचे अंदर आवश्यकता होती है, उसको क्या करने देगा? वो पार करने देगा, बाकी को क्या करेगा? रोक लेगा। तो यहाँ पर एक इसके बाहर एक मेम्ब्रेन होती है, इस मेम्ब्रेन को हम लोग बोलते हैं मैनिंजस। कौन सी मेम्ब्रेन? मैनिंजस झिल्ली या मैनिंजस मेम्ब्रेन। पहुँचे कि नहीं पहुँचे? पहुँचे? खोपड़ी खोल दिए ना? आप क्या लिखी तुमको? झिल्ली दिखाई पड़ी। अब उस झिल्ली को ऐसे हटाओ, हटाए, अभी तुमको मस्तिष्क नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि मस्तिष्क जो है इसके बाद तीन संरचनाओं के अंदर बंद होता है। मतलब जो उसके ऊपर लेयर होगी प्याज के छिलके जैसी तीन संरचनाएँ होंगी, फिर आपको क्या मिलेगा? ये मस्तिष्क मिलेगा। हाँ हाँ, क्रेनियम कवर, ये जो आपको हिस्सा दिख रहा है ना, ये क्रेनियम कवर है, ठीक, आसान भाषा में समझने के लिए। इसके बाद जैसे इसको खोल करके हटाया तो तुम्हें क्या दिखाई पड़ेगा? मैनिंजस नामक झिल्ली, और इसके बीच में होता है फ्लूइड, इसको बोलते हैं सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड। ठीक है, उतना डिटेल में लेकर के नहीं जा रहे, फिर कहोगे सर जी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। बस इतना देखना, इसके बीच में क्या होता है? फ्लूइड। और बता रहा हूँ फ्लूइड काय के लिए होता है, ये जान लो फ्लूइड होता काय के लिए। हर झिल्ली और ऑर्गन के बीच में फ्लूइड आएगा। क्यों? फ्लूइड की क्या खास बात? वेरी गुड, बहुत सही, बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर यही है। किसी भी शॉक को एब्जॉर्ब करने के लिए इनके बीच में क्या रहता है? फ्लूइड रहता है। कि जब शॉक पड़ेगा तो द्रव की या फ्लूइड की एक सबसे खास बात होती है क्या? It is the property of fluid, जिसको हम लोग पढ़ते हैं कहाँ पर, किस चैप्टर में? प्रेशर वाले चैप्टर में। साइंस पढ़ रहे हो, साइंस की दुनिया में तुमको बिल्कुल, मैंने कहा ना कि मैं अभी तीन चार पिक्चरें बताऊँगा, वो देखो, बिल्कुल मेरी बात है, तुम तुमको लगेगा कि एक नई दुनिया में आ गए हो, इतनी प्यारी दुनिया है। हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक देखा है आपने? किस पे काम करता है? पास्कल्स लॉ पे काम करता है। पास्कल्स लॉ क्या बोलता है? किसी भी फ्लूइड पे जो लगाया गया फोर्स होता है वो सभी जगह बराबर जाता है।
तो अगर इस पे कहीं पर भी शॉक पड़ेगा, इस पे जो भी प्रेशर ट्रांसफर होगा वो क्या करेगा, पूरे सभी जगह इक्वली क्या कर देगा, डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, और किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं आने पाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई? इसीलिए मेम्ब्रेन्स और आपके ऑर्गन के बीच में क्या रहता है, फ्लूइड रहता है। क्लियर है? नाउ इसके बाद आपको यहाँ पर तीन लेयर का स्ट्रक्चर मिलता है जिसको हम लोग अलग-अलग नाम से जानते हैं। एक का नाम होता है ड्यूरा मैटर, उनको इसके नाम से याद रखना, very good, dura mater, arachnoid and then pia mater. फिर आपका क्या आता है, ब्रेन। अगर कभी इस, कभी भी इस मेम्ब्रेन में क्या हो जाए, स्वेलिंग हो जाए, सूजन आ जाए, तो उस बीमारी को बोला जाता है मेनिंजाइटिस। क्या बोलते हैं? मेनिंजाइटिस। ये एक बीमारी होती है, खासकर गोरखपुर के क्षेत्र के बच्चों में या गोरखपुर के इलाके में या तराई बेल्ट में बहुत पाई जाती है, जो मच्छरों के कारण होती है। बेसिकली क्या होता है कि वो जो मेनिंजिस मेम्ब्रेन में अगर सूजन आ गई, तो चाहे स्पाइन पे हो चाहे ब्रेन पे हो, दोनों स्पाइन पे भी मेनिंजिस मेम्ब्रेन लगी होती है और ब्रेन पे भी लगी होती है। तो जैसे इसमें सूजन आ जाएगी तो बीमारी कौन सी हो जाएगी, मेनिंजाइटिस। याद रहेगा। इसको बनाओ, फिर मैं इसमें कुछ पॉइंट लिखवा दूँ। पाया मैटर, हाँ, dura mater, arachnoid and pia mater. पहला पॉइंट लिखिएगा, बोलूँ? अच्छा पहला नोट कर लो। सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड रहता है मेनिंजेस और इसके बीच में। हाँ, अभी तुम मुझको दो दिन और सुनोगे, तीन दिन और सुनोगे, अच्छा लग रहा है सुन के, लोरी तो नहीं सुना रहा हूँ, नहीं, मजे के साथ साथ सीखते भी चलो, मजे के साथ साथ सीखते भी चलो, आनंद आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। आप हाँ, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड मैं लिख दूं, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड।
याद रहेगा ना? मस्तिष्क दे देगा बनाने को ना, दो डायग्राम बना के आना केवल, एक ये एक इसके बाद वाला, बस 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 ऐसे ही। वो समझ जाएगा कि इसको सब पता है। तो तुम्हारे अंत के बीच में तुमने लिखा क्या उसको पढ़ेगा ही नहीं, क्योंकि तुमने सब कुछ यहाँ लिख के रख दिया है। मैंने कल बताया थी ना, उत्तर लिखने में, आंसर राइटिंग में तीन चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, धनिया, काजू, किशमिश और गार्निश कर दो उसको बढ़िया सुंदर, मज़ा आ जाएगा। दाल कितनी भी ख़राब बनी हो, अगर दाल का छौंका और उस पर धनिया की पत्ती पड़ी हो, आपका कितना भी मन ना हो खाने का, मन अपने आप कर जाएगा। हाँ या ना? है ना? ये जेन्युइन चीज़ है। और यही खास बात होती है आंसर्स लिखने में। अगर आपने अपने आंसर में धनिया मिर्चा का छौंका लगाया बढ़िया लहसुन के साथ, और साथ में क्या कर दिया उसमें गार्निश कर दिया धनिया से अंत में, जैसे वो कुकर खोलेगा, मतलब जैसे ही आपकी कॉपी का पेज खोलेगा, उसको बड़ी बढ़िया से स्मेल आएगी, वाह बहुत बढ़िया से दाल, यानी आंसर छौंक दिया है। ठीक है, इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखिए आंसर राइटिंग में। साथ ही साथ एक कॉपी बढ़िया मोटी सी तैयार कर लो। सबका अपना अपना अलग तरीका होता है, मेरे अपने अलग तरीके हैं। एक कॉपी बढ़िया से तैयार कर लो या दो कॉपी मोटी रफ पन्ने की, बहुत फेयर पन्ने। देखो मम्मी पापा के पैसे बहुत कीमती होते हैं, सुंदर सुंदर कॉपी खरीदोगे उसके बाद उसके पन्ने खाली रह जाते हैं। ठीक है, बाद में वो कबाड़ी वाला ले जाता है। उसमें केवल एक काम करिए, जो भी आप पढ़ रहे हो उसकी प्रैक्टिस रोज करो, उस पर लिखो, बिना लिखे आपका काम नहीं चलना। जब तक आपने एग्जाम, फाइनल एग्जाम तक आपने उस तरह की आठ नौ दस कॉपियाँ नहीं भर दी, तब तक आपने आपको मानना नहीं कि तुम्हारी तैयारी हुई है। क्योंकि जब आप लिखेंगे आपका हाथ अपने आप चलना चाहिए। क्वेश्चन सुना अपने हाथ हाथ चलना शुरू हो जाए। पीटी की तैयारी कर रहे हो या प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हो, बिल्कुल हाथ तुरंत तैयार हो जाए कि हाँ एमपी पढ़ना है, एमपी का मैप बनाया, जो भी है सारे फैक्ट्स लिखते चले जा रहे हो। जितनी बार लिखोगे ब्रेन में कंफ्यूजन वाला जो पॉइंट आता है ना वो नहीं रहेगा। लेकिन इसका एक ही रास्ता है, पढ़ना नहीं लिखना। ठीक है, और मस्तिष्क को बिल्कुल केंद्रित करके, वो भी बताएंगे कैसे होएगा। चलो आगे बढ़े, लिखना शुरू करो। देखिएगा, मस्तिष्क क्रेनियम नामक कवर में बंद होता है। Brain is covered in cranium, मस्तिष्क क्रेनियम नामक कवर में बंद होता है।
ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा। There is meninges membrane, there is meninges membrane all around the brain, जिसके चारों ओर मेनिंजस नामक झिल्ली का आवरण पाया जाता है। यार एक बात बताओ तुम, मेरी बात को बड़े गौर से सुन लो, मैं तो लिखवा रहा हूँ, एक बार लिखवा रहा हूँ, ठीक है, केवल वाक्य तुमको बनाना आना चाहिए। मस्तिष्क के बारे में बता ना, मस्तिष्क कहाँ बंद है? इसके चारों ओर मेनिंजस नामक झिल्ली पाई जाती है, जिसके बाद त्रिस्तरीय संरचना पाई जाती है। कैसी? ट्रिपल लेयर स्ट्रक्चर पाया जाता है, जो क्रमशः ड्यूरा मैटर, एरेक्नॉइड और पाया मैटर के नाम से जानते हैं। इसके बाद हमको क्या मिलता है? मस्तिष्क मिलता है। ये अपनी भाषा में या अपने शब्दों में नहीं लिख पाओगे, लिख लोगे, लेकिन मैं अभी आज लिखवाए दे रहा हूँ और जब भी इस तरह के डायग्राम बनवाऊंगा तुरंत आपसे बोलूंगा कि आप लिख करके दिखाइए, ठीक है ना, क्योंकि आपको इस डायग्राम को देख करके लिखना है। हाँ, तो क्या लिख रहे थे हम लोग? इंग्लिश में तो इंग्लिश में, हिंदी में क्या बोला है? जिसके चारों ओर मेनिंजस नामक झिल्ली पाई जाती है। अगला पॉइंट लिख लीजिएगा। There are three layer of, there are three layer of structure, there are three layer of structure sequentially known as dura mater, arachnoid and pia mater. इसके बाद हिंदी में लिख लो। जिसके पश्चात, इसके पश्चात त्रिस्तरीय संरचना पाई जाती है, जिसे क्रमशः, जिसे क्रमशः, जिसे क्रमशः ड्यूरा मैटर, अरेक्नॉइड और पाया मैटर कहते हैं। इसे क्रमशः ड्यूरा मैटर, अरेक्नॉइड और पाया मैटर कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा। The average weight of brain, the average weight of brain is 1350 to 1400 gram. The average weight of brain is 1350 to 1400 gram और, और अथवा और 2% ऑफ बॉडी वेट और 2% ऑफ बॉडी वेट। हिंदी में मस्तिष्क का औसतन भार, मस्तिष्क का औसतन भार क्या हो गया बेटा? मस्तिष्क का औसतन भार साढ़े तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम के मध्य होता है।
मस्तिष्क का औसतन भार साढ़े तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम के मध्य होता है। भार एवरेज वेट के मध्य होता है। अथवा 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 यह शरीर के भार का दो प्रतिशत हो सकता है, अथवा यह शरीर के भार का दो प्रतिशत हो सकता है। अगला पॉइंट लिखिएगा। किसी भी समय मस्तिष्क में ऑक्सीजन की मात्रा, किसी भी समय मस्तिष्क में ऑक्सीजन की मात्रा पूरे शरीर में उपलब्ध ऑक्सीजन की मात्रा की तुलना में सर्वाधिक होती है। पूरे शरीर की तुलना में, शुरू से, किसी भी समय मस्तिष्क में ऑक्सीजन की मात्रा पूरे शरीर की तुलना में ऑक्सीजन की मात्रा के सर्वाधिक होती है। लिख लीजिएगा। The percentage of oxygen, the percentage of oxygen is higher या is greater apart from other body parts, apart from other body parts. यानी शरीर के अन्य सभी अंगों की तुलना में जो ऑक्सीजन की मात्रा होती है वो कहाँ पे सर्वाधिक होती है? मस्तिष्क में। जमाई आती है? क्यों? आगे देखो इसको, क्यों आती है? अच्छा बता रहे वैसे आती है, हमें भी पता है। वेरी गुड। जब ब्रेन में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो उस समय क्या होता है, हमारे ब्रेन को ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा चाहिए होती है। उसे पता है इसके नाक से अब काम हो नहीं पा रहा है, इसका पूरा मुंह खुलवा दो, आसपास की जितनी स्पीशीज हैं सब इसके मुंह में समा जाएंगी, अपने आप ऑक्सीजन की मात्रा क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। कहने का मतलब ये ऑक्सीजन की मात्रा को, सेचुरेशन को बढ़ाने के लिए। अच्छा, डर लगने पे जमाई तो नहीं आएगी? हाँ नहीं, ऐसा कुछ नहीं। घबराना इन द सेंस, देखो घबराना एक अलग चीज़ है, आप किसी चीज़ से डर के घबरा रहे हो एक अलग चीज़ है, लेकिन सुनो बात को बड़े गौर से, लैक ऑफ ऑक्सीजन होगा तो भी तुमको घबराहट होगी, लैक ऑफ ऑक्सीजन हो जाएगा बॉडी में तो भी आपको घबराहट होगी, जिसका सिंपल सा आप उदाहरण देख सकते हो, जो कोविड में जो पेशेंट हुआ करते थे उनको समस्या क्या होती थी, जैसे ही उनके बॉडी में सेचुरेशन परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन, इसको क्या बोला जाता है, एस पी ओ टू, नहीं सुना है नाम? एक तो मशीन आती है टिक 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 देखते हैं 99, अभी चलोगे बहुत दिन चलोगे, 94 अलर्ट हो जाओ, 90 से नीचे आ गए ऑक्सीजन खोज लो कहीं पर, अस्सी से नीचे आ गए, एडमिट हो जाओ, है ना? फिर उन लोगों में क्या समस्या आती है? उनका जब सांस फूलने लगता है, सांस फूल रहा है, सांस क्यों फूल रहा है? उनकी बॉडी को रिक्वायरमेंट ऑक्सीजन की ज़्यादा है, लेकिन बॉडी उतनी ऑक्सीजन खींच नहीं पा रही है। क्यों नहीं खींच पा रही थी? अरे इन्फेक्शन है तो क्या हुआ? एल्वोलाई याद है? एल्वोलाई, एल्वोलाई याद है ना? अभी जब लिखा है तो लंग्स, लंग्स में क्या होते हैं? एल्वोलाई, इनमें क्या भरती है? ऑक्सीजन। लेकिन अगर आपके एल्वोलाई के ही अंदर सूजन आ गई है तो एरिया क्या हो गया? अब कम हो गया। एल्वोलाई का स्पेस पहले ये था, लेकिन जैसे सूजन आ गई तो ये बीच का जो ऑक्यूपाइड एरिया था क्या हो गया? कम हो गया। जैसे एरिया कम हो गया तो इसके अंदर जो ऑक्सीजन आएगी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? ऑब्वियस सी बात है कि उसकी रिक्वायरमेंट ऑफ ऑक्सीजन जो पूरे बॉडी में जा रही है कम जा रही है, और ऑक्सीजन कम जाएगी तो दिक्कत किसमें होगी? सेल्स में, क्योंकि सेल को क्या प्रोड्यूस करनी है? एनर्जी, उसे क्या चाहिए? ऑक्सीजन। तो सेल्स डेड होना शुरू हो जाएंगे, एक दिन में नहीं होगी प्रोसेस, टाइम लगेगा। और लैक ऑफ ऑक्सीजन जैसे बढ़ती चली जाएगी तुम्हारी ब्रीदिंग रेट बढ़ना शुरू हो जाएगी, तुम्हारी सांस फूलना। क्लियर है? बात समझ में आ रही है? देखो कठिन था, ये तो छुआछूत का रोग है, दूसरे को देख करके कभी कभी मन करता है कि आज नहीं पढ़ेंगे। हाँ, पैचेस भी बन जाते हैं वहाँ पर, आपके पैचेस बन जाते हैं। बेसिकली पैचेस का पर्पज़ ही यही होता है, पैचेस का मतलब ही यही होता है कि वहाँ पर इन्फेक्शन हुआ है, उस हिस्से के रिकवरी नहीं हो पाई है, उस हिस्से में बहुत ज़्यादा वायरल लोड है, इन्फ्लामेशन ज़्यादा है, इसीलिए क्या दिया जाता है? स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं। बेसिकली क्या होता है, हमारी डिजीज़ पढ़ाया सर ने? नहीं नहीं, पैचेस का इम्पैक्ट होता है, क्यों नहीं होता है? पैचेस सही अंत में जो सीटी कराते हैं, एच आर सी टी, वहीं से पता चलता है कि यार पैचेस बन गए, इसका मतलब इसके में समस्या बढ़ चुकी है, यहाँ पर वायरस का इन्फेक्शन दिखाई पड़ रहा है। डिजीज पढ़ाया सर ने? बीमारी, बीमारी नहीं पढ़ाया। बेसिकली हमारा इम्यून रिस्पॉन्स होता है, हमारी बॉडी जब देखती है कि अब खतरे में जा रही है तो वो क्या करती है, बहुत सारे आप देखोगे डॉक्टर एक चेकअप करवाते हैं, उसको बोलते हैं सीआरपी, सी रिएक्टिव प्रोटीन इसको बोला जाता है। क्या बोलते हैं? सी रिएक्टिव प्रोटीन। और डॉक्टर ये देखते हैं कि सी रिएक्टिव प्रोटीन या सीआरपी लेवल बढ़ा तो नहीं है, क्योंकि बॉडी के अंदर जब इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन का मतलब होता है सूजन आ जाती है इंटरनल ऑर्गन्स में, तो हमारी बॉडी के अंदर जो सेल्स होती हैं, जो ब्लड सेल्स होती हैं, वो इस प्रकार के साइटोकाइनिन जनरेट करती है कि वो सूजन को क्या कर दें, खत्म कर दें। लेकिन वो सूजन खत्म करने के चक्कर में सेल्स को ही डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देती हैं, इसीलिए सीआरपी का लेवल बढ़ जाता है।
तब डॉक्टर एस्टेरॉइड चलाते हैं कि इसके अंदर जो साइटोकाइनिन स्टॉर्म चल रहा है वो क्या किया जाए, कम किया जाए, इसीलिए एस्टेरॉइड पे आदमी को डाला जाता है, लेकिन लंबे समय तक नहीं, बिना डॉक्टर की देखरेख के नहीं। ठीक है, खैर वहाँ से वापस आ जाओ, ब्रेन पे आ जाओ। अभी ब्रेन पे रहना है, अभी ब्रेन सीखना है। क्लियर है ब्रेन? यहाँ तक कोई डाउट? पक्का? चलो अब क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रेन। सरप्राइजिंग था तो सरप्राइज ऐसा था कि नहीं था ये तो बताओ। सरप्राइज वाला जो पार्ट मैंने बोला था, था ना सरप्राइज? अब मजा आ रहा होगा, अच्छा लग रहा होगा। पहले चलो क्लासिफिकेशन कर देता हूँ, फिर इसका ब्रेक दे देता हूँ। टाइम का पता ही नहीं चला कितनी जल्दी कितना समय बीत गया। हाँ अच्छा टाइम था। देखो भाई, ब्रेन को तीन पार्ट में पढ़ा जाता है। पहला होता है फोर ब्रेन, मतलब अग्र मस्तिष्क, फिर बोलते हैं इसको मिड ब्रेन, नोट करते चलो भाई, मध्य मस्तिष्क, and the last one known as a hind brain, मतलब पश्च मस्तिष्क। देखो अभी तो तुम केवल नाम नोट करो, याद मैं भी करवा लूंगा। Cerebrum, thalamus, hypothalamus, corpora quadrigemina. घबराना नहीं, घबराना नहीं, फेथ ऑन मी, मैं याद करवा लूंगा। And cerebral ventricle, cerebellum, pons Varolii and medulla ऑब्लेंगेटा। यहाँ तक नोट करो। और ब्रेक है, इसके बाद फिर मिलते हैं, फिर यहीं से क्लास आगे शुरू करेंगे। आज ही ख़त्म कर देंगे। एक, दो, तीन, चार ऑर्गन सिस्टम या पाँच, चार से पाँच ऑर्गन सिस्टम ख़त्म कर देंगे। आज नहीं मतलब टोटल ओवरऑल। हाँ? सेरिबेलम के नीचे पोन्स वैरोलाई। कितने मिनट का ब्रेक चाहिए? अरे वाह, आज तुम लोग खुद ही टाइम कम कर दिए हो।